Hey guys, what's up? कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज के इस अमेजिंग से session में। This is going to be the last marathon of direct tax. कल से हम लोग इनडायरेक्ट टैक्स शुरू कर लेंगे। कांट बिलीव हम लोग पूरे के पूरे डायरेक्ट टैक्स का रिवीजन कर चुके हैं। Thank you so much to all of you for showing so much of love and support for these marathon sessions. I was really you know hoping कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक इसका बेनिफिट पहुंचे और आप लोगों ने ऐसा करके दिखाया। आपके कमेंट्स में पढ़ता हूँ, आपके नंबर ऑफ लाइक्स में देखता हूँ, मेरा मोटिवेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। And seriously thank you so much. हम लोग देखते हैं, uh, मैं जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं या पहली बार देख रहे हैं आप लोगों को बता देता हूँ। सो सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर से हम लोगों ने ये Marathon स्टार्ट किए थे, ठीक है। सेवनटीन्थ को हमने income from house property capital gains कर लिया था, फिर हमने income from other sources, income from salaries कर लिया है, फिर हमने PGBP, clubbing of income, set off, carry forward and losses ये सब कर लिया है। फिर हमने परसों किया था deductions from gross total income, TDS, TCS, advance tax. कल हम लोगों ने एग्जेम्प्ट इनकम, रेजिडेंशियल स्टेटस और रिटर्न फाइलिंग के प्रोविजंस को भी रिवाइज कर लिया है। और आज हम लोग finally computation of total income का रिवीजन करने यहाँ पर आ गए हैं, राइट। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को इस PDF का लिंक मिल जाएगा, ये जो भी पीडीएफ्स मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ इसका लिंक मिल जाएगा। एज you know कि computation of total income में कोई बहुत ज्यादा कॉन्सेप्चुअल या टेक्निकल चीज नहीं होती है, it's just a matter of practicing of a lot of questions. So what I have decided is कि अभी यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बार एक ब्रीफ ओवरव्यू दे दूंगा about computation of total income, उसका रिविजन करवा दूंगा और उसके बाद uh, मैं आपको कुछ कुछ क्वेश्चंस भी करवाता रहूंगा, ठीक है। तो we'll also be doing some certain questions, तो बहुत मजा आएगा। और उसके बाद कल से आप लोगों का जीएसटी का Marathon स्टार्ट हो जाएगा। तो let's start computation of total income and tax payable, ठीक है। तो देखो, income tax is levied on an assessee's total income, एकदम सीधी सी बात है। Total income has to be computed as per the provisions contained in the Income Tax Act 1961. Total income निकालेंगे कैसे? Total income अपने income tax Act के अंदर जो भी provisions हैं उनके हिसाब से निकाले जाएंगे। The following steps have to be calculated for computing the total income of an assessee. तो कौन से स्टेप्स यूज करने चाहिए? तो 14 स्टेप्स हैं जिनको यूज करना चाहिए और वो 14 स्टेप्स कौन-कौन से हैं उनको हम लोग यहाँ पर एक बार फटाफट से डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो आप असेसी का रेजिडेंशियल स्टेटस डिटरमिन करिए, ठीक है। इसके बारे में हम लोगों ने कल रिवाइज किया कि क्या-क्या कंडीशंस होती हैं, बेसिक कंडीशंस, एडिशनल कंडीशंस वगैरह वगैरह। तो या तो आपका जो भी असेसी है वो रेजिडेंट होगा या तो नॉन रेजिडेंट होगा। अगर रेजिडेंट हुआ और इंडिविजुअल या एचयूएफ में से कुछ हुआ तब वो आरओआर या आरएनओआर भी हो सकता है। लेकिन अगर इंडिविजुअल या एचयूएफ के अलावा कोई और भी असेसी हुआ तो फिर वो, अ, आरओआर या आरएनओआर नहीं होगा, वो सिंपली या तो रेजिडेंट होगा या फिर नॉन रेजिडेंट होगा, राइट। अब कोई भी इंडियन सिटीजन जो कि डीम्ड रेजिडेंट है, that would be a resident but not ordinarily resident in India, right. Residential status जब आ जाता है तो उसके बाद स्कोप ऑफ इनकम के हिसाब से हम लोग पांचों हेड्स के अंदर उसकी इनकम को कैलकुलेट करते हैं कि उसको सैलरीज में कितनी इनकम हुई, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में, पीजीबीपी में, कैपिटल गेन्स में, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में, ये सब कैसे कैसे हुआ वो करते हैं। फिर इनकम अंडर ईच हेड कैसे आ जाती है आपकी, आ, <clears throat> सारी की सारी हेड्स के अंदर जो भी इनकम्स हैं आप वो कैलकुलेट करेंगे।
इंडिविजुअल हेड्स के अंदर जो भी एग्जेम्पशंस हैं उनको माइनस करेंगे। जैसे अगर हम लोग पीजीबीपी के बारे में बात करें तो एग्रीकल्चरल इनकम, तो एग्रीकल्चरल इनकम में जैसे चाय का है तो ग्रोइंग एंड मैन्युफैक्चरिंग टी में 60% एग्रीकल्चरल मानी जाती है and that is basically exempt, right. तो पीजीबीपी में जब हम लोग इनकम फ्रॉम टी बिजनेस करेंगे तो उसका सिर्फ 40% कंसिडर करेंगे, तो दिस इज एन एग्जेम्पशन। तो एग्जेम्पशन को आपने हटाकर उसको इनकम में कंसिडर किया और उसके बाद जो भी डिडक्शंस अलाउड है वो आप लोग माइनस करेंगे, ठीक है। जैसे पीजीबीपी के बारे में बात करूं तो सेक्शन 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 में बहुत सारे डिडक्शंस अलाउड है, राइट। अगर हम लोग उसमें बात करें, कैपिटल गेन्स में बात करें तो कैपिटल गेन्स में जो पूरी 54 वाली सीरीज है उसमें बहुत सारे डिडक्शंस अलाउड है। सैलरी में बात करें तो फिर जो स्टैंडर्ड डिडक्शन है वो भी अलाउड है और बाकी कुछ और भी चीजें हैं जैसे प्रोफेशनल टैक्स का हो गया, एंटरटेनमेंट टैक्स हो गया, ये सारे भी अलाउड हैं आपके, एंटरटेनमेंट अलाउंस ये सब अलाउड है। फिर clubbing of income of spouse, minor child etcetera, तो ये पांचों इनकम्स की, पांचों हेड्स की इंडिविजुअल इनकम्स निकालिए। इसमें जो भी आपके एडिशंस डिलीशंस होने हैं, जो भी एग्जेम्पशंस और डिडक्शंस होने हैं वो कर दीजिए और उसके बाद फिर क्लबिंग करिए। क्लबिंग के बाद set off of the current year losses and brought forward losses को करना होगा। इसमें सबसे पहले हम लोग inter source set off of losses करते हैं, फिर हम inter head set off of losses करते हैं, फिर हम ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस को सेट ऑफ करते हैं, फिर हम अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन को सेट ऑफ करते हैं और उसके बाद हम लॉसेस को और अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन को कैरी फॉरवर्ड कर देते हैं, राइट। इससे आपकी ग्रॉस total income निकल के आती है। कैसे आती है? ग्रॉस total income होती है add income computed under each head, तो पांचों हेड्स के अंदर जो भी इनकम आई उसको कंप्यूट कर लीजिए। फिर आप क्लबिंग के प्रोविजंस लगाइए और फिर आप set off and carry forward के प्रोविजंस लगाइए। अब जो आपके पास बचता है that is your gross total income, right. फिर स्टेप नंबर सेवन है ग्रॉस total income से कुछ डिडक्शंस होंगे। तो ये चार कैटेगरीज में हम लोगों ने पढ़े थे चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शंस। तो deductions in respect of certain payments, deductions in respect of certain incomes, deductions in respect of other incomes और डिडक्ट और अदर डिडक्शंस मिल जाते हैं, राइट। ग्रॉस total income में से डिडक्शंस अंडर चैप्टर सिक्स ए को माइनस करने के बाद आपके पास जो आती है वो होती है total income, और total income को आपको नियरेस्ट मल्टीपल ऑफ टेन रुपीज में राउंड ऑफ करना होता है, राइट। एक बार जब आपकी total income आ गई तो फिर आप टैक्स रेट्स लगाइए। टैक्स रेट्स क्या क्या है? अगर आप एक सिक्सटी इयर्स से कम आपकी एज है तो ढाई लाख तक नील है। अगर आपकी एज सिक्सटी से ऊपर लेकिन एट्टी के अंदर है तो फिर तीन लाख की नील, तीन लाख तक आप पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। और अगर आपकी एज एट्टी से ऊपर है तो पांच लाख तक कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। तो जो भी ये बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है इसके ऊपर देखते हैं। इसके ऊपर अगर आप वहां तक जाते हैं, ढाई लाख से पांच लाख तक जाते हैं या तीन लाख से पांच लाख तक जाते हैं तो फाइव परसेंट का टैक्स लगेगा। तो ऑब्वियसली जो भी लोग एट्टी, एट्टी की एज से ऊपर है उनको तो पांच लाख तक एग्जेम्प्ट है, तो उन पर ये फाइव परसेंट वाला स्लैब एप्लीकेबल ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि उन लोगों की तो पांच लाख तक एग्जेम्प्ट है, तो पांच लाख तक की कोई पांच लाख तक उनको एग्जेम्प्ट है, तो अगर एग्जेम्प्ट है तो उन पर कोई टैक्स रेट लगेगा नहीं, राइट। उसके बाद पांच लाख से दस लाख बीस परसेंट का टैक्स लगेगा और दस लाख के ऊपर तीस परसेंट का टैक्स लग जाएगा। टैक्स लगने के बाद सरचार्ज या रिबेट को देखा जाता है।
अगर आपकी इनकम 50 लाख से ज्यादा लेकिन 1 करोड़ तक है तो फिर 10% of the income tax will be your surcharge. अगर आपकी इनकम 1 करोड़ से ज्यादा पर 2 करोड़ तक है तो 15% of the income tax will be the rate of surcharge. अगर आपकी इनकम 2 करोड़ से ज्यादा पर 5 करोड़ तक है तो 25% of the income tax will be your rate of surcharge. और अगर आपकी जो इनकम है वो 5 करोड़ से ज्यादा है तो 37% of the income tax will be the rate of surcharge. ठीक है। It may be noted that enhanced rates of surcharge at the rate of 25% and 37% will not apply in respect of dividend income, long-term capital gains taxable under 112A. 112A में कौन से वाले होते हैं? वो शेयर्स वाले होते हैं, ठीक है, जिनमें सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शंस टैक्स आप लोग पे करते हो, तो इनमें आपको इनके ऊपर सरचार्ज वगैरह नहीं लगेगा। And short term capital gains taxable under triple one A, triple one A again वो शेयर्स वाले हो गए, ठीक है। Normal short term capital gains पे सरचार्ज वगैरह लग जाएगा, लेकिन सरचार्ज कैलकुलेट करते समय हम dividend income, long term capital gains under section 112A मतलब शेयर्स वाला और short term capital gains triple one A वाले को कंसिडर नहीं करेंगे। फिर एक और चीज होती है रिबेट अंडर सेक्शन 87 है। रिबेट में क्या होता है कि अगर आपकी इनकम 5 लाख या उससे कम है तो जो भी आपकी टैक्स लाइबिलिटी है up to the extent of 12,500 rupees उसको माइनस कर दिया जाता है, उसको आपको, उस पर आपको टैक्स नहीं पे करना पड़ता है। तो रिबेट मिलती है आपको up to, uh, 12,000 rupees for resident individuals having total income of up to 5 lakh rupees. However, rebate under section 87A is not available in respect of tax at the rate of 10% on long term capital gains taxable under section 112A. तो ये 112 ये वही शेयर्स वाला हो गया कि अगर आपने शेयर्स से कैपिटल गेन हुआ, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आपको शेयर्स बेचने से हुआ, जिन शेयर्स पर एसटीटी पे किया हुआ था, तो 1 लाख तक का प्रॉफिट एग्जेम्प्ट होता है और उसके बाद 10% के रेट से टैक्स लगता है। तो इसके अगर ये 10% के रेट से आपने टैक्स किया और यहां पर आपने कहा कि नहीं मेरे long term capital gain through 112A ही, अ, अ, सपोज साढ़े चार लाख, अ, साढ़े चार लाख रुपए का है, तो साढ़े चार लाख रुपए पर आपने सीधा वो लगा दिया, जो भी आपका टैक्स रेट आया वो आपने टैक्स रेट लगा दी, तो उसके अगेंस्ट आपको कोई रिबेट नहीं मिलेगी। फिर <coughs> ये सब करने के बाद आप देखते हो health and education cess on income tax. तो health and education cess is 4% of the income tax and surcharge if applicable. तो ये जो 4% होता है ये टैक्स के अमाउंट के ऊपर लगता है, मतलब आपने पहले टैक्स लगाया, ठीक है, उसके बाद सरचार्ज किस पर लगता है? सरचार्ज लगता है ऑन द टैक्स। सरचार्ज जैसे 15% लगता है on the tax amount, not on the total income, ठीक है। टैक्स लगती है आपकी Total Income पर, सरचार्ज लगता है आपका income tax पर, और ये जो सेस होता है ये income tax प्लस सरचार्ज मिलाकर जो भी अमाउंट होता है उस पर ये आपका सेस का परसेंटेज लग जाता है, ठीक है। तो टोटल टैक्स लायबिलिटी क्या आती है आपकी? Tax on total income at applicable rates plus surcharge as applicable, ये एज होना चाहिए, एज एप्लीकेबल नहीं एट ही होना चाहिए, plus surcharge at applicable rates if total income is greater than 50 lakh rupees. अगर Total Income आपके 50 लाख के ऊपर गई तो जो भी एप्लीकेबल रेट्स होंगे उस पर सरचार्ज लगेगा, या फिर रिबेट मिलेगी आपको 87 ए की if the total income is less than equal to 5 lakh rupees, और फिर plus health and education cess at the rate of 4%। इससे आपका ये हेल्थ एंड एजुकेशन सेस वगैरह निकल आता है। उसके बाद एक और चीज होती थी alternate minimum tax. Alternate minimum tax तो AMT, इसकी एप्लीकेबिलिटी हम लोग चेक करेंगे। इसकी एप्लीकेबिलिटी चेक करने के लिए हम लोगों को ये चीजें देखनी होंगी। पहली बात, एएमटी लगता किन पर है, तो if the individual is claiming deduction under section ten double A, मतलब वो एसईजेड वाला जो एग्जेम्प्ट इनकम्स में हम लोगों ने कल पढ़ा था, और अंडर थर्टी फाइव एडी, मतलब वो चौदह बिजनेसेस जो स्पेसिफाइड वाले होते हैं जिनको पीजीबीपी में रिवाइज किया था, और सेक्शन एटी जे जे डबल ए और eighty Q Q B and eighty R R B, ठीक है। तो ये हम लोगों ने डिडक्शंस वाले सेक्शंस में पढ़े थे और डिडक्शंस वाले चैप्टर के डिवीजन में पढ़े थे। And his adjusted total income, adjusted total income exceeds 20 lakh rupees, adjusted total income 20 lakh से ज्यादा हो जाती है तो एएमटी के प्रोविजंस अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो आप सबसे पहले करते क्या हो, आप एएमटी कैलकुलेट करते हो। कैसे कैलकुलेट होता है वो? एडजस्टेड Total Income पर 18.5%, एडजस्टेड Total Income पर 18.5% plus surcharge if applicable plus health and education cess of 4%, ठीक है। तो जो भी आपकी एडजस्टेड Total Income होती है उस पर आप 18.5% के रेट से ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स चार्ज करते हो। अगर वो एडजस्टेड Total Income आपकी 50 लाख से ऊपर है तो फिर उस पर सरचार्ज भी लगेगा, तो अगर सरचार्ज एप्लीकेबल होगा तो आप उस पर सरचार्ज भी जोड़िएगा, और उसके बाद जो भी आपकी टैक्स प्लस सरचार्ज वाली अमाउंट आता है, फिगर आती है, उस पर आप हेल्थ एंड एजुकेशन सेस भी जोड़िए 4% से, ठीक। अगर AMT tax computed as per regular provision से ज्यादा आता है तो adjusted total income would be deemed to be the total income, ठीक है। तो अगर आपका जो ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स होता है वो रेगुलर प्रोविजन से जो भी टैक्स कैलकुलेट हुआ उससे ज्यादा आता है, मतलब AMT is greater than your normal tax, if the alternate minimum tax is greater than your normal tax, तो जो आपकी एडजस्टेड Total Income है उसी को मान लिया जाएगा कि वही आपकी Total Income है। मतलब सरकार कहती है फिर आप, आप हमें ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स दो, क्योंकि नाम ही है ना ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स, इतना तो लेके ही रहेंगे, ठीक है, इतना तो आप दो ही दो हमें, राइट। फिर आपको लगेगा सर ये तो गलत बात है, मतलब ये तो गलत बात होती है ना कि हमारी, हम रेगुलर प्रोविजन से कर रहे हैं, हमारी टैक्स लाइबिलिटी कम आ रही है, सरकार ये कम से कम इतना, सरकार कह रही है कम से कम इतना तो दो ही दो, ठीक है। तो इसके लिए सरकार आपको क्रेडिट दे देती है, ठीक है, इसके लिए सरकार आपको क्रेडिट देती है। क्या क्रेडिट देती है कि जितना भी आपका डिफरेंस है रेगुलर टैक्स और एएमटी का, या जितना भी आपकी इनकम का डिफरेंस है, वो आगे चलकर कभी ना कभी तो आपकी रेगुलर इनकम ज्यादा होगी, कभी ना कभी आपका रेगुलर टैक्स ज्यादा होगा, तो तब हम आपको इसका क्रेडिट दे देंगे। जितना भी आपने आज एक्सेस टैक्स पे किया है एएमटी के नाम पर, उसका क्रेडिट हम आपको तब बाद में दे देंगे जब आपका जो नॉर्मल टैक्स है वो एएमटी से ऊपर हो जाएगा तब, ठीक है। तो देखो, Tax is leviable at the rate of 18.5% of adjusted total income plus surcharge if applicable plus HEC, uh, health and education cess at the rate of 4%. Tax credit to be carried forward क्या होता है? AMT less tax computed as per regular provisions. ठीक है, तो एएमटी जो भी आपको alternate minimum tax होता है माइनस रेगुलर टैक्स, उसका जो भी डिफरेंस होता है that has to be carried forward. Individuals or HUFs exercising option under section 115 BAC are not liable to alternate minimum tax under 115 JC. ठीक है, तो 115 BAC वाले जो न्यू टैक्स रेजिम है उसके बारे में अभी हम लोग बात करेंगे। इस ये यहाँ पर जो भी लोग, अ, ऑप्शन एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, मतलब जो भी लोग 115 BAC को ऑप्ट कर रहे होते हैं, उनको ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स पे करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती। ठीक।
अब देखिए 115 बीएससी के बारे में बात कर लेते हैं। तो examine whether or not to exercise the option under section 115 BAC for availing concessional tax slab rates, ठीक है। तो 115 बीएसी बेसिकली छोटे टैक्स पेयर्स के लिए इंट्रोड्यूस किया गया था कि अगर आप चाहो, अगर आप बुक्स वगैरह मेंटेन नहीं कर पाते हो कायदे से और आपका मन है कि आप टैक्स भी कम दो, तो आप ये वाला सेक्शन ऑप्ट कर सकते हो 115 बीएसी, ठीक है। अब इसके बारे में पढ़ते हैं डिटेल में कि क्या है ये। तो एज पर सेक्शन 115 बीएसी इंडिविजुअल्स और एचयूएफ्स, सिर्फ इंडिविजुअल्स और एचयूएफ्स के पास ये ऑप्शन है। They have an option to pay tax in respect of their total income other than income chargeable to tax at special rates under chapter 12। तो कुछ इनकम्स हैं जो कि चैप्टर 12 में है, उनको छोड़ के जो भी आपकी total income आती है वो उस पर आप ऑप्शन क्या है आपके पास, एट फॉलोइंग कंसेशनल रेट्स, आप कंसेशनल रेट्स पर टैक्स पे कर सकते हो इफ, लेकिन कंडीशन क्या है, <clears throat> if they do not avail certain exemptions या डिडक्शंस, जैसे leave travel concession, standard deduction under the head salary, so 50,000 वाला, interest on housing loan on self occupied property, interest on housing loan मतलब 24B वाला या 80EE वाला, ठीक है, 80EE वाला, deductions under chapter 6 A other than 80CCD2। तो 80CCD2 क्या था? 80CCD2 था कि जब भी एम्प्लॉयर न्यू पेंशन स्कीम में, नेशनल पेंशन स्कीम में आपका कुछ पैसा देता है तो एम्प्लॉयर का डिडक्शन आपको 80CCD2 में मिल जाता है। तो अगर आप 115 बीएससी ऑप्ट करते हो तो एम्प्लॉयर ने जितना भी कंट्रीब्यूट किया होगा न्यू पेंशन स्कीम में आपके लिए, उतने का डिडक्शन आपको मिल जाएगा। और section 80 J J double A set off और ब्रॉड फॉरवर्ड ऑफ set off और set off of brought forward loss और depreciation if they relate to any of the above deductions, set off of loss from house property against income under the any other head etcetera, <clears throat> ठीक है। तो ये जो 115 बीएसी है कहता है कंसेशनल रेट्स पर टैक्स पे कर दो, लेकिन उसके बाद ये सारे के सारे डिडक्शंस आपको हम नहीं देंगे। 115 बीएसी क्या कह रहा है कि आप, अगर आपका मन हो, आप इंडिविजुअल हो, आप एचयूएफ हो, तो आप हमें सस्ते सस्ते रेट पर टैक्स दे दो, आप हमें बहुत ज्यादा टैक्स मत दो, लेकिन उसमें अगर आपने हमें सस्ते रेट में टैक्स देना शुरू किया तो ये सारे डिडक्शंस आपको नहीं देंगे फिर। मतलब लीव ट्रैवल कंसेशन का, स्टैंडर्ड डिडक्शन का, इन सब का, इंटरेस्ट ऑन हाउसिंग लोन का, चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शंस, वो एलआईसी पे, एलआईसी का प्रीमियम और पीपीएफ में डिपॉजिट, और ये सारे चैप्टर सिक्स ए का कोई डिडक्शन आपको नहीं देंगे, ठीक है। कोई भी set off and carry forward house property का ये सब कुछ नहीं होगा, ठीक है। अगर आप ये सब फोरगो करने के लिए तैयार हो तो आप हमें कम रेट्स पर टैक्स दे दो, ठीक। कम रेट्स हैं ये, कम रेट्स हैं ये कि 2.5 लाख तक कोई टैक्स नहीं लगेगा, बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट एकदम सेम है। लेकिन नॉर्मल में क्या था, 2.5 से 5 पर 5% टैक्स लगता था, यहां पर भी वही है, 2.5 से 5 पर 5% टैक्स लगता था। उसके बाद 5 से 10 पर 20% टैक्स लगता था। अगर आपकी इनकम 5 लाख से ऊपर थी पर 10 लाख से कम थी तो 20% टैक्स लगता था। यहां पर क्या है, 5 लाख से 7.5 लाख पर 10% टैक्स है। फिर उधर क्या था, 20 लाख से अगर, अगर आपकी इनकम 10 लाख से ऊपर है तो 30% टैक्स। यहां क्या है, साढ़े सात से दस लाख पंद्रह परसेंट टैक्स, साढ़े सात से दस लाख पंद्रह परसेंट टैक्स, फिर दस लाख से साढ़े बारह लाख बीस परसेंट टैक्स, साढ़े बारह लाख से पंद्रह लाख पच्चीस परसेंट टैक्स और पंद्रह लाख के ऊपर तीस परसेंट टैक्स। तो जहां नॉर्मल स्कीम में आपको दस लाख के ऊपर तीस परसेंट टैक्स देना होता था, यहां पर आपको पंद्रह लाख के ऊपर तीस परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। ठीक है, तो ये रेट्स हैं, इनको भी आप लोग याद कर लीजिएगा, मतलब याद होंगे ये आप लोगों को। एक सौ पंद्रह बीएससी वाला ये है। ठीक, अब आओ आगे देखते हैं। Surcharge would be attracted at the same rates and above the same thresholds of total income as under the regular provisions of the Income Tax Act 1961. तो surcharge की applicability और leviability में कोई फर्क नहीं आएगा, जैसे surcharge regular scheme में चल रहा था वैसे ही surcharge यहाँ पर भी लगता रहेगा। Further, health and education cess at the rate of 4% would be attracted on income tax, so calculated plus surcharge if applicable. तो ये जो health and education cess है ये भी लगता रहेगा। तो एक सौ पंद्रह बीएससी में आपको सिर्फ इतना ही है कि आप कम रेट्स पर टैक्स दो, ठीक है। तो ये बेसिकली उन लोगों के लिए बेनिफिशियल है जो जिनको सैलरी वगैरह उतनी ज़्यादा मिलती नहीं है, सस्ते में निपटाते हैं, ज़्यादा डिडक्शंस क्लेम करने के लिए होते नहीं है। तो बहुत ही छोटे टाइप के टैक्स पेयर्स के ऊपर ये एक सौ पंद्रह बीएससी का ऑप्शन है जो आप लोग कर सकते हो, तभी बेनिफिशियल होगा, अदरवाइज तो बेनिफिशियल होगा भी नहीं। ठीक है। Examine the tax liability computed under the regular provisions of the Act, including provisions relating to AMT if applicable, with the tax liability computed under section एक सौ पंद्रह बीएससी. तो आपको क्या करना है, आप रेगुलर प्रोविजंस के हिसाब से टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट करिए, एएमटी को इंक्लूड करके। एएमटी को इंक्लूड करके मतलब ये नहीं कि एएमटी ऐड करके, मतलब <clears throat> रेगुलर प्रोविजंस में आप क्या करते हो, टैक्स लायबिलिटी निकालते हो, एएमटी देखते हो कि एएमटी एप्लीकेबल है या नहीं। अगर एएमटी भी निकालते हो फिर इन दोनों को देखते हो, इन दोनों को देखते हो तो क्या होता है, जो भी ज्यादा होता है आपको वो पे करना होता है, जो भी ज्यादा होता है आपको वो पे करना होता है ना, तो ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स आपको वो पे करना होता है, तो आप एएमटी पे करते हो, आप सॉरी जो भी ज्यादा होता है आप वो पे करते हो, तो हायर ऑफ एएमटी और रेगुलर इनकम विद द कंपेयर, तो फिर आप कंपेयर करो ये स्पेशल स्कीम न्यू स्कीम वाला। देखिए क्या बोला जा रहा है यहां पर, यहां पर बोला जा रहा है आप करो हायर ऑफ, पहले तो आप करो लोअर ऑफ, इसको ऐसे लिख दें, ये क्या हो गया, tax as per regular scheme, हम्म ठीक है, एएमटी, यहां मैं कर दूं हायर ऑफ, हायर ऑफ वन और टू, ठीक है, हायर ऑफ वन और टू। उसके बाद आप क्या करो, उसके बाद आप टैक्स निकालो as per new scheme. New scheme क्या है, यही एक सौ पंद्रह बीएससी, न्यू स्कीम यही है एक सौ पंद्रह बीएससी। और उसके बाद आप देखो लोअर ऑफ।
थ्री और ठीक है, इन दोनों में से जो भी लोअर है वो, क्योंकि अगर न्यू स्कीम के हिसाब से आपकी टैक्स लाइबिलिटी कम आ रही है तो फिर तो आप न्यू स्कीम को प्रेफर करोगे ना ऑप्ट करना। तो ये लिखा हुआ है thereafter if tax liability is lower as per the provisions under section 115 BAC then opt to pay tax as per the section 115 BAC। ठीक, अब इसमें कुछ नोट्स हैं, क्या है? If an individual or HUF having income from business or profession exercises option to pay tax under section 115 BAC in a previous year, then the said provisions would apply for all subsequent previous year. अगर आपका बिजनेस या, अ, प्रोफेशन है और आपने एक बार 115 BAC यूज कर लिया तो हमेशा फिर 115 BAC ही लगेगा आपके ऊपर। इसका नुकसान समझ रहे हो? इसका नुकसान यह है कि आपको कोई डिडक्शन वगैरह कुछ नहीं मिल पाएगा। ठीक है, चलिए। An individual or HUF not having income from business or profession can exercise the option to pay tax under section 115 BAC for each previous year. अगर आपका बिजनेस नहीं है, आप सैलरीड एम्प्लॉय हो या आप सैलरीड एम्प्लॉय हो, तो फिर आप हर साल देख सकते हो कि मेरे को 115 BAC लेना है या नहीं लेना है। लेकिन अगर आप बिजनेस वाले हो और एक भी साल अगर आपने 115 BAC ले लिया, फिर आगे आने वाले हर सालों में 115 BAC लेना होगा। He may exercise the option in a particular previous year, but may not do so in another previous year, depending on whether on, uh, depending on whether or not exercising the option is beneficial to him in the respective previous year. तो अपने बेनिफिट के हिसाब से ही देखकर उसको चेंज कर सकता है, राइट। अब आपके पास ये टैक्स लायबिलिटी आ गई, आप एडवांस टैक्स, टीडीएस और टीसीएस, अ, का क्रेडिट ले लो, ठीक है। तो नेट टैक्स लायबिलिटी आपकी क्या आएगी? नेट टैक्स लायबिलिटी आपकी आएगी जो भी आपकी टोटल टैक्स लायबिलिटी से निकल कर आई, ठीक है, इसको यूज करके जो भी आपकी टोटल टैक्स लायबिलिटी निकल कर आई, इसमें आप एडवांस टैक्स जो भी आपने पे किया होगा उसको माइनस कर दीजिए, जो भी आपका टीडीएस टीसीएस हुआ हुआ है उसको आप माइनस कर दीजिए, वो आपकी नेट टैक्स लायबिलिटी आ जाएगी और उसके बाद आपका टैक्स पेबल आ जाएगा या फिर टैक्स रिफंडेबल आ जाएगा, ठीक है। तो net tax liability should be rounded off to the nearest multiple of 10. The assessee has to pay the amount of tax payable. This is called self assessment tax at the time of filing of return. If any refund is due, assessee will get the same after filing the return of. ठीक है, ये हमारा इस तरह से निपट के आ जाता है, राइट। अब हम लोग आ जाते हैं क्वेश्चंस पर। तो ICAI का जो स्टडी मटेरियल है उसी का ये जो चैप्टर है computation of total income वाला, इसी में टेस्ट योर नॉलेज में काफी सारे क्वेश्चंस हैं, 10 क्वेश्चंस दिए हुए हैं। तो आइए मैं कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूं। तो देखिए सर, पहला क्वेश्चन क्या कहता है, Miss Charlie an American national, okay, got married to Mister Radhe of India in USA, USA में ही शादी कर ली ऑन सेकेंड मार्च 2021, यानी प्रीवियस ईयर 2021 में शादी की, ठीक है, प्रीवियस ईयर 2021 में शादी की, प्रीवियस ईयर 2021 में शादी की।
फिर आगे क्या लिखा हुआ है? And came to India for the first time on 16th March 2021. Again, previous year 2021 में she came to India for the first time. ठीक। She left for USA on 19th September 2021. 19th September 2021 इसका मतलब क्या हो गया कि प्रीवियस ईयर 21-22 के बारे में अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट अप्रैल 2021 से लेकर कौन सा सितंबर, 19th सितंबर, 19th सितंबर, 19 सितंबर 2021 तक ये इंडिया में थी, ठीक है, 19 सितंबर 2021 तक ये इंडिया में थी, ठीक। She returned to India again on 27th March 2022. तीन दिन अभी भी बाकी है। She returned to India again on 27th March 2022. While in India, जितनी देर ये इंडिया में थी, she had purchased a showroom in Mumbai on 30th April 2021. तो अप्रैल में शादी के बाद जब ये इंडिया आ गई तो इसको लगा अब इंडिया में क्या करूं, तो इसने एक शोरूम खरीद लिया। थर्टीएथ अप्रैल को इसने एक शोरूम खरीद लिया और ये शोरूम खरीद के इसने लीज कर दिया to a company on a rent of 25,000 rupees per month from first May 2021। तो ये तो हाउस प्रॉपर्टी हो गई, ठीक है। एक शोरूम अगर खरीदा तो शोरूम जो भी हाउस प्रॉपर्टी होती है जरूरी थोड़ी होता है वो रेजिडेंशियल ही हो, वो कमर्शियल भी हो सकती है, ठीक है, और वो रेंट पर दिया हुआ होना चाहिए और आप उसके ओनर होने चाहिए। तो मिस चार्ली जो है इस शोरूम की, जो कि एक बिल्डिंग है, हाउस प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है, land and building and land appurtenant there to, right. तो शोरूम है, शोरूम को इन्होंने खरीदा, खरीदने के बाद इन, इन्होंने इसको एक कंपनी को किराए पर दे दिया, कंपनी से पच्चीस हजार रुपए महीना का किराया आ रहा है, राइट। तो हाउस प्रॉपर्टी का रेंट आपका पच्चीस हजार रुपए महीना आएगा और ये फर्स्ट मई 2021 से दिया है, तो फ-, तो 11 महीने का ग्रॉस एनुअल वैल्यू में आपका आ जाएगा। She had taken loan from a bank for purchase of this showroom on which bank had charged interest of 97,500 rupees up to 31st March 2022. ठीक है, तो ये जो इंटरेस्ट ऑन लोन है इसका भी आपको रिडक्शन मिल जाएगा, क्योंकि let out property है इसलिए सेक्शन 24 बी में फुल रिडक्शन मिल जाएगा, जितना मर्जी रिडक्शन चाहो आप क्लेम कर सकते हो। She had received the following cash gifts from her relatives and friends during 1st April 21 to 31st March 22, right? From parents of husband, husband के पेरेंट्स रिलेटिव्स होते हैं क्या? हाँ जी रिलेटिव्स होते हैं। तो इक्यावन हजार का गिफ्ट टैक्सेबल होगा क्या? बिल्कुल भी टैक्सेबल नहीं होगा। From married sister of husband, spouse के सिबलिंग्स क्या ये होते हैं? स्पाउस के सिबलिंग्स रिलेटिव होते हैं? हाँ जी होते हैं। तो क्या ये ग्यारह हजार टैक्सेबल होगा? बिल्कुल भी नहीं होगा। From married sister of husband, from married, ये तो हो गया। From two very close friends of her husband, husband के बहुत ही क्लोज फ्रेंड्स थे, उन्होंने एक लाख बहत्तर हजार रुपए का गिफ्ट दे दिया, पूरा का पूरा टैक्सेबल हो जाएगा, पूरा का पूरा। ये ट्वेंटी वन थाउजेंड आपको लगेगा पचास हजार से कम है, लेकिन एग्रीगेट वैल्यू देखी जाती है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा one lakh seventy two thousand income from other sources से टैक्सेबल हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पर मिस चार्ली की दो सोर्सेज ऑफ इनकम हम लोगों को समझ में आई, एक तो income from other sources one lakh seventy two और दूसरा इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी जो इन्होंने शोरूम को रेंट पर दिया हुआ है, ठीक है। आ जाओ, Determine her residential status and compute the total income chargeable to tax along with the amount of tax liability on such income for the assessment year 22-23. तो पहले तो ये कह रहा है कि आप इनका रेजिडेंशियल स्टेटस निकालो। हमने कहा ठीक है, रेजिडेंशियल स्टेटस निकाल देते हैं, राइट। रेजिडेंशियल स्टेटस के लिए होता क्या है? रेजिडेंशियल स्टेटस के लिए कि अगर आप प्रीवियस ईयर में इंडिया में आते हो, अगर आप प्रीवियस ईयर में इंडिया में आते हो, ठीक है, क्या हो जाएगा? दो कंडीशंस आपको, आपको सबसे पहले नॉर्मल कंडीशन के बारे में बात करते हैं हम ना, एकदम नॉर्मल कंडीशन के बारे में बात करते हैं। नॉर्मल कंडीशन क्या कहती है कि आपको 182 days in the relevant previous year India में रहना चाहिए। अगर आप ये फुलफिल कर देते हो तो आप रेजिडेंट हो, ठीक है। अगर आप ये फुलफिल नहीं कर पाते हो, अगर आप ये फुलफिल नहीं कर पाते हो तो फिर दो कंडीशंस आपको फुलफिल करनी पड़ेंगी। पहली कंडीशन क्या? पहली कंडीशन तो ये कि आपको चार साल तक, चार साल तक, चार साल तक आपको रहना चाहिए तीन सिक्सटी फाइव, अ, थ्री सिक्सटी फाइव डेज में। और क्या कर रहा हूं मैं, एकदम फंबल सा कर रहा हूं, कोई बात नहीं, इसको दोबारा देखते हैं। ये देखते हैं, प्रीवियस ईयर 21-22 में she should stay in India for 182 days. अगर वो 182 डेज के लिए है तो she is a resident. Otherwise, otherwise दूसरी जो कंडीशंस हैं उनमें दो कंडीशंस आती हैं, जो और होता है उसके अंदर दो कंडीशंस आती हैं। पहला, प्रीवियस ईयर में 60 डेज रहो और प्रीवियस ईयर से पिछले 4 साल में 365 डेज रहो, यही होता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम लोग प्रीवियस ईयर 21-22 के डेज निकालेंगे, कितने दिन रही है। तो फर्स्ट अप्रैल 21 से नाइनटीन्थ, अ, सितंबर 2021 तक रही, उसके बाद बीच में आ भी गई थी ना ट्वेंटी सेवेंथ मार्च 2022 को फिर से आ गई थी, तो twenty seventh March, twenty seventh March 2022 से थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक रही, ठीक है। तो सबसे पहले, अच्छा मैं पूरे पूरे क्वेश्चंस आपको सॉल्व करके नहीं दिखाऊंगा, आई जस्ट शो यू कि आंसर किस तरह से किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद आप लोग अपने आप से इसको सॉल्व कर लीजिएगा, मैं पूरा पूरा सॉल्व करने लग जाऊंगा तब तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो I am just going to make you go through all these 10 questions या जितने भी क्वेश्चंस हम लोग कर पाएंगे, ठीक है जी। तो चलो अभी इधर देखो आप, तो प्रीवियस ईयर फर्स्ट अप्रैल 21 से नाइनटीन्थ मार्च, नाइनटीन सितंबर 172 डेज होते हैं, फिर 27 से 31 5 दिन होते हैं, तो टोटल ये 177 डेज के लिए रह पाई हैं, ठीक है। तो 182 डेज से तो कम हो गया, तो पहली कंडीशन के बेसिस पर तो हम डिटरमिन नहीं कर सकते कि रेजिडेंट है या नहीं। उसके बाद पिछले साल प्रीवियस ईयर 20-21 में, अच्छा पिछले साल 60 डेज से ऊपर यही था कि 21-22 में आप 60 दिन रही है, वो 60 दिन तो रही है क्योंकि ये वन सेवेंटी, 177 डेज हो गए। प्रीवियस ईयर 21-22 में 177 डेज हो गए। उससे पिछले 4 साल में क्या ये 365 दिन रही है? पॉसिबल ही नहीं है। ये 2021 में तो फर्स्ट अप्रैल 20 से थर्टी फर्स्ट मार्च 21 के बीच में तो सिर्फ 16 दिन रही है ना, क्योंकि यहां पर क्वेश्चन में लिखा हुआ है ना, she came to India for the first time on sixteenth March 2021। तो प्रीवियस ईयर 20-21 में, प्रीवियस ईयर 20-21 में तो ये हार्डली प्रीवियस ईयर बीस इक्कीस में तो ये हार्डली सिक्सटीन डेज के लिए रही है, तो बाकी सब में नील हो गया। तो ये पहली इस वाली कंडीशन के हिसाब से ये रेजिडेंट तो नहीं है, ठीक है। अगर ये रेजिडेंट नहीं है तो ये नॉन रेजिडेंट है। अब नॉन रेजिडेंट के केस में सारी वो इनकम्स टैक्सेबल होती हैं जो कि इंडिया में अक्रू या अराइज होती हैं, डीम्ड टू अक्रू या अराइज होती हैं, ठीक। तो अब देखो यहाँ पर अगर हम लोग इसके हाउस प्रॉपर्टी वाले बारे में बात करें तो हाउस प्रॉपर्टी का जो शोरूम है वो तो मुंबई में, तो इससे जो भी इनकम आएगी वो इंडिया में ही डीम्ड टू अक्रू अराइज सब कुछ हुआ है, ठीक है। और जो गिफ्ट्स मिली है वो भी इंडिया में इंडिया में ही मिला हुआ है, ठीक है, क्योंकि सब कुछ पेरेंट, क्योंकि सब कुछ हस्बैंड से रिलेटेड हो रहा है, तो पेरेंट्स के हस्बैंड इंडिया में, सिस्टर ऑफ हस्बैंड इंडिया में, two close friends of husband India में, तो आपकी सारी की सारी इनकम जो है वो इंडिया में ही अक्रू या अराइज हो रही है। तो ये इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज, ये दोनों की दोनों इनकम्स आपके टैक्सेबल हो जाएंगी, ठीक है। तो एक बार मैं आप लोगों को फटाफट से यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो देखो यही किया हुआ है, ग्रॉस एनुअल वैल्यू पच्चीस हजार इंटू इलेवन करके ये आ गया, म्यूनिसिपल टैक्सेस पेड निल हो गया, ये आपकी आ गई। उस पर आप थर्टी परसेंट एनईवी माइनस करोगे, इंटरेस्ट ऑन लोन आप माइनस कर दोगे नाइन्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का पूरा का पूरा, ये नाइन्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का पूरा का पूरा आप लोग इंटरेस्ट ऑन लोन माइनस कर दोगे, और उसके बाद आपके पास निकल कर आएगा ये जो कि आपके इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी हो जाएगी। इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में अगर हम लोग बात करें तो ये जो दो रिलेटिव से मिला था ये आपका निल हो जाएगा, ये जो दो आपको रिलेटिव से मिला था ये निल हो जाएगा, लेकिन जो हस्बैंड के फ्रेंड से मिला था वन सेवेंटी टू वो टैक्सेबल हो जाएगा। तो आपकी टोटल टैक्सेबल इनकम दो लाख सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज आ जाएगी, ठीक है। टोटल टैक्सेबल इनकम कितनी आ गई, two lakh sixty seven thousand rupees. इस पर जब टोटल टैक्स लायबिलिटी निकाली तो वो आई एट एटी फोर रुपीज। ढाई लाख तक एग्जेम्प्ट, ढाई लाख के ऊपर सत्रह हजार जो है उस पर आपका जो टैक्स लगेगा वो एट फिफ्टी रुपीज लगेगा, थर्टी फोर रुपीज का उस पर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस और ये, ठीक है। अब मेरे को एक बात बताओ, क्या रिबेट मिलेगी इसको? पांच लाख से कम है ना इनकम, तो two lakh sixty seven thousand rupees अगर इनकम है तो क्या रिबेट मिलेगी? नहीं, रिबेट नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि रिबेट सिर्फ और सिर्फ रेजिडेंट इंडिविजुअल्स को मिलती है, ये तो नॉन रेजिडेंट है ना। हम लोगों ने इसका रेजिडेंशियल स्टेटस देखा, हम लोगों ने इसका रेजिडेंशियल स्टेटस देख लिया, पूरा रेजिडेंशियल स्टेटस निकाला सारी कंडीशंस को फुलफिल करके, तो ये तो नॉन रेजिडेंट है। नॉन रेजिडेंट के केस में क्या हो जाता है, रिबेट वाला सीन नहीं चलता है, क्योंकि पांच लाख से कम है रिबेट मिलना चाहिए था, बट क्योंकि ये नॉन रेजिडेंट है इसलिए इसको रिबेट नहीं मिलता, ठीक है। अच्छा, अगर ये चाहे कि एक सौ पंद्रह बीएसी ऑप्ट कर ले तो तब भी इनकम सेम रहेगी। इंटरेस्ट ऑन हाउसिंग लोन जो ये वाला होता है, जैसे उसमें हम लोगों ने बात की थी ना अभी थोड़ी देर पहले कि एक सौ पंद्रह बीएससी में आपको इंटरेस्ट ऑन हाउसिंग लोन नहीं का डिडक्शन नहीं मिलेगा, तो वो तो सेक्शन एटी ई ई और ई ई ए के बारे में बात हुई, ठीक है। एटी ई ई और E T eighty E E A, eighty E E क्या कहता था कि आपने सोलह सत्रह के बीच में अगर लोन को सैंक्शन करवाए तो आपको उसका रिडक्शन मिल जाएगा, right, over and above twenty four B वाला डिडक्शन, या एटी ई क्या कहता था कि अगर आपने फर्स्ट अप्रैल 19 से थर्टी फर्स्ट मार्च 22 के बीच में लोन सैंक्शन करवाया for the purchase of residential house property तो आपको वो डिडक्शन मिल जाएगा। तो वैसे भी वो रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टीज के लिए थे, एटीईई और एटीईईए वाले जो डिडक्शंस थे वो रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टीज के लिए थे। ये तो कमर्शियल हाउस प्रॉपर्टी है, commercial house property let out, तो इसमें आपको हाउस प्रॉपर्टी के अंदर जो सेक्शन 24 बी है उसका पूरा का पूरा डिडक्शन मिल जाएगा। तो अगर आप ये चाहते कि 115 बी ए सी ऑप्ट कर लो तब भी आपकी total income यही आती और आपकी टैक्स लाइबिलिटी भी यही आती, क्योंकि 2.5 लाख से 5 लाख तक तो दोनों ही स्कीम्स में, न्यू स्कीम में भी और रेगुलर स्कीम में भी 5% का ही टैक्स है। ठीक, दूसरा, would her residential status undergo any change assuming that she is a person of Indian origin? Okay, Indian origin है, and her total income from Indian sources is 18 lakh rupees. अच्छा, and she is not liable to tax in USA. अच्छा अच्छा अच्छा, मतलब कल जो हम लोगों ने रेजिडेंशियल स्टेटस का रिवीजन किया था उसमें कॉलम नंबर फोर, कॉलम नंबर 4 क्या होता था कि अगर कोई इंडियन ओरिजिन का बंदा इंडिया में आ रहा है, अगर कोई इंडियन ओरिजिन का बंदा इंडिया में आ रहा है और उसकी इंडियन इनकम अठारह पंद्रह लाख से ऊपर है, उसकी इंडियन इनकम अठारह लाख पंद्रह लाख से ऊपर है। कल भी मैं यही आप लोगों को बोल रहा था ना, इंडियन सोर्सेस, उसमें लिखा हुआ क्या था, टेक्निकली लैंग्वेज में लिखा हुआ था कि income other than income from foreign resources exceeds 15 lakh rupees. तो यहां पर क्या है, income other than income from foreign resources, मतलब इंडियन इनकम एक्सीड कर रही है 15 लाख रुपए से। तो ऐसे केस में क्या होगा, देखो पहली कंडीशन तो वही रहेगी कि 182 डेज इसको प्रीवियस ईयर 21-22 में रहना पड़ेगा अगर ये अपने आप को रेजिडेंट कहलाना चाहती है तो, तो ये रेजिडेंट तो नहीं हुई, ठीक है। अब दूसरा उसमें क्या थी, जो दो कंडीशंस थी, तो नॉर्मल केस में दो कंडीशंस में क्या था कि आप सिक्सटी ईयर, 60 डेज रहो, आप 60 डेज रहो और 365 डेज रहो, ठीक है, 60 डेज रहो प्रीवियस ईयर 21-22 में और पिछले 4 सालों में 365 डेज रहो। लेकिन ऐसे केस में अगर ये इंडियन ओरिजिन है जो साल भर में इंडिया में आ रहे हैं और इनकी इंडियन, अ, सोर्सेज जो है, इंडियन सोर्सेज से जो इनकम है 15 लाख को एक्सीड कर रही है, तो ये 60 की जगह 120 हो जाता था, ये 60 की जगह पर 120 हो जाता था, राइट। ये वाला आपका 60 की जगह 120 हो जाता था, तो ये वाला तो फुलफिल हो रहा है, 120 तो हो ही जा रहा है, ठीक है। और ये जो 365 था ये यही रहता था, 365 था वो यही रहता था, तो अगेन नॉन रेजिडेंट हो गई, अगेन जो है वो नॉन रेजिडेंट हो गई, ठीक है। अच्छा, इस केस में एक डीमिंग प्रोविजन भी था सेक्शन सिक्स वन ए वाला जो हम लोगों ने कल रिवाइज किया था, ठीक है। इसमें एक डीमिंग प्रोविजन भी था कि अगर कोई इंडियन ओरिजिन का बंदा बाहर से इंडिया में आता है और उसकी इंडियन सोर्सेज से इनकम 15 लाख से ऊपर हो जाती है, 15 लाख से ऊपर हो जाती है, तो फिर उसको आर बट एनओआर मान लिया जाएगा, ठीक है, उसको आर बट एनओआर मान लिया जाएगा। लेकिन एक बात बताओ, ये इंडियन ओरिजिन की है लेकिन क्या ये इंडिया की सिटीजन है?
ये इंडियन ओरिजिन की है, लेकिन क्या ये इंडिया की सिटीजन है? नहीं। तो वो Indian origin but citizens of India पर होता था। जो डीमिंग प्रोविजन था सेक्शन 6 सब सेक्शन 1 ए वाला, वो सिर्फ इंडिया के सिटीजन्स पर होता था। यहां पर ये इंडियन सिटीजन तो है नहीं, ठीक है, अमेरिकन नेशनल है। अमेरिकन नेशनल मतलब अमेरिकन सिटीजन, अमेरिकन नेशनल का मतलब अमेरिकन सिटीजन हो गई। तो even if she is of Indian origin, even if she is of Indian origin, फिर भी नेशनल तो अमेरिकन ही है। तो ये जो डीमिंग प्रोविजन होता था कि हम आपको आर एन ओ आर मान लेंगे, हम आपको आर एन ओ आर मान लेंगे, ये वाला जो डीमिंग प्रोविजन होता था ये तो सिर्फ इंडियन सिटीजन्स के लिए होता था, इंडियन ओरिजिन के लिए थोड़ी होता था। इंडियन ओरिजिन का मतलब आप इंडिया में पैदा हुए, लेकिन आप अगर अमेरिका में कई सालों तक रह लिए, जो भी उनके लॉज होंगे, तो आप वहां के सिटीजन बन गए ना। जैसे मेरे चाचा है, ठीक है, माई चाचा, माई, माई कजन, इनफैक्ट मेरे जो चाचा है उनकी जो बेटी है वो इंडिया में पैदा हुई थी, दिल्ली में पैदा हुई थी, लेकिन फिर वो जब 2 या 3 साल की थी तब से वो अमेरिका में है। तो अभी now she is a citizen of America, she is not a citizen of India anymore, right. So she is an American national, Indian origin की है, इंडियन ओरिजिन की है, पैदा इंडिया में हुई, लेकिन इतने साल रही अमेरिका में, तो अब अमेरिकन की अमेरिकन सिटीजनशिप उसको मिल गई है, right. Same is case with my uncle. तो जो मेरे चाचा है वो भी इंडिया में पैदा हुए, वो कई साल इंडिया में रहे, उन्होंने पूरी अपनी एजुकेशन, ग्रेजुएशन वगैरह सब कुछ इंडिया में किया, आईआईटी रुड़की से उन्होंने इंजीनियरिंग की, उसके बाद अभी यूएस में है, ठीक है। तो अब यूएस में कई सालों से, पिछले 30 सालों से यूएस में है, उनको यूएस की सिटीजनशिप है उनके, ठीक है। तो इंडियन ओरिजिन का मतलब ये नहीं कि वो इंडियन सिटीजन है। तो उसी तरह से यहाँ पर ये जो मिस चार्ली है ये रही होगी इंडिया में, कभी पैदा हुई होगी, लेकिन अब तो अमेरिकन नेशनल हो गई है ना। तो इंडियन ओरिजिन लेकिन American national but not Indian citizen, तो डीमिंग प्रोविजन नहीं लगेगा। अगर डीमिंग प्रोविजन लग जाता तो इसको रेजिडेंट मान लेते, और रेजिडेंट मान लेते फिर अलग तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करते, क्योंकि तब क्या होती, resident but not ordinarily resident, ठीक है। तो यही सारी चीजें यहां पर दी हुई हैं। If she is a person of Indian origin and her total income from Indian sources exceeds one, uh, 15 lakh rupees, the condition of stay in India for a period exceeding 120 days during the previous year and 365 during the four immediately preceding previous years would be applicable for being treated as a resident. Since her stay in India exceeds 120 days in the previous year 21-22, but the period of her stay in India during the four immediately preceding previous years is less than 365 days, her residential status would continue to be the same, that is non-resident. अब आगे देखो। Further, since she is not a citizen of India, the provisions of section 6(1)(a) deeming an individual to be a citizen of India would get would not get attracted in her case, even though she is a person of Indian origin and her total income from Indian sources exceeds 15 lakh rupees and she is not liable to pay tax in USA. Therefore, her residential status would be non-resident in India for the previous year 21-20. ठीक, तो काफी अच्छा क्वेश्चन आ गया। तो कंप्यूटेशन में इसी टाइप के क्वेश्चंस होते हैं कि आपकी सारी की सारी चीजों की नॉलेज जान लेंगे। आइए हम लोग करते हैं यहां पर question number 2। Let's look at question number 2। ये आ गया आपके पास क्वेश्चन नंबर।
Doctor Niranjana, a resident individual aged 60 years, is running a clinic in Surat. तो डॉक्टर मैम है, तो ये सूरत में अपनी क्लिनिक रन कर रही हैं। Her income and expenditure account for the year ending 31st March 22 is as under. ठीक है, तो ये सारी डिटेल्स आपको दी हुई हैं, आपको अल्टीमेटली करना क्या है। From the above, compute the total income of Dr. Srimati Niranjana for assessment year 22-23 under the regular provisions of the Income Tax Act 1961, assuming that she has not opted to pay tax under section 115 BAC. तो आपको नॉर्मल कंप्यूट total income आपको कंप्यूट करना है, टैक्स लायबिलिटी कंप्यूट नहीं करनी है। एग्जाम में हमेशा इस चीज पर ध्यान देना कि आपसे सवाल ने क्या पूछा है। कई बार टैक्स लायबिलिटी पूछी होती है, हम computation of total income करके बंद हो जाते हैं। कई बार टैक्स लायबिलिटी नहीं पूछी होती, फिर भी हम टैक्स लायबिलिटी निकाल रहे होते हैं। तो टैक्स लायबिलिटी निकालने के आपको कोई एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं मिल रहे, लेकिन आपका टाइम बहुत वेस्ट हो जाता है। ठीक, आइए total income निकालनी है, आ जाओ, मजा आएगा इस वाले में, काफी कॉम्प्रिहेंसिव चीजें आएंगी। देखो तो टू मेडिसिन कंज्यूम्ड कोई इश्यू नहीं है, ठीक है, क्योंकि डॉक्टर है, मेडिसिन कंज्यूम होंगी, उसका डिडक्शन इनको बहुत आराम से मिल जाएगा। स्टाफ सैलरी कोई डिडक्शन नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो हम जब पी एंड एल पढ़ेंगे ना, तो वो आइटम्स जो हमें स्पेसिफिकली आउटराइटली दिख जाएंगे कि ये पी एंड एल में नहीं आने चाहिए बिजनेस के, उनको हम लोग जज करेंगे कि इसको एड बैक करना चाहिए, इसको लेस करना चाहिए, ठीक है। लेकिन ऐसे पढ़ने पर अगर कुछ नहीं समझ में आ रहा है तब कोई इशू नहीं है, फिर हम जो नीचे एडिशनल इंफॉर्मेशन दी है उसके बेसिस पर हम लोग अपने डिसीजंस लेंगे, ठीक है। मेडिसिन कंज्यूम्ड अलाउड है, स्टाफ सैलरी अलाउड है, क्लिनिक कंज्यूमेबल्स बिल्कुल अलाउड है, रेंट पेड बिल्कुल अलाउड है, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस बिल्कुल अलाउड है, amount paid to scientific research association approved under section 35, 35 वाला डिडक्शन बिल्कुल अलाउड है, ठीक। तो पीएनएल के डेबिट साइड में सिर्फ पीएनएल का डेबिट साइड पढ़ के अभी तो मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं समझ में आई, राइट। अब आप इनकम साइड में देखो तो कंसल्टेशन एंड मेडिकल चार्जेस बिल्कुल ये आपकी इनकम है। Income tax refund, income tax आपको रिफंड मिला है, क्या income tax रिफंड जब आपको मिलता है तो आप उसको उस पर टैक्स देते हो? नहीं। जब income tax पेमेंट आपको खर्चे में अलाउ नहीं होता है तो income tax रिफंड आपके लिए टैक्सेबल कैसे हो जाएगा? ठीक है, तो ये आपको लेस करना होगा। कैसे पता चला लेस करना होगा? लेस ऐसे पता चला क्योंकि ये इनकम है तो इससे इनकम बढ़ी हुई है, लेकिन इस पर हमें टैक्स तो देना नहीं है, तो हम इसको लेस कर देंगे, ठीक है। इसमें प्रिंसिपल है पांच हजार रुपए का और इंटरेस्ट है साढ़े चार सौ रुपए का। तो अब मेरी बात जरा ध्यान से सुनो, हम लोग स्टार्ट करेंगे अपना पी एंड एल के नेट प्रॉफिट से चार लाख चालीस हजार चार सौ से, ठीक है। चार लाख चालीस हजार चार सौ में से फाइव फोर फाइव जीरो पूरा का पूरा माइनस होगा, पूरा माइनस होगा क्योंकि इस पे पीजीपीपी में कोई टैक्स नहीं लगना है, ठीक है। और ये जो साढ़े चार सौ रुपए का इंटरेस्ट मिला है ये इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है, ये इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल हो जाएगा। मैं साथ ही साथ आपको सॉल्यूशन खोल के दिखा भी देता हूं कि कहां पर क्या क्या है, जिससे आप लोगों को आसानी हो जाए समझने में बाद में, ठीक। तो देखो इनकम फ्रॉम प्रोफेशन में हमने चार लाख चालीस हजार चार सौ से स्टार्ट किया और यहां पर लेस किया। लेस में आप देखो income tax रिफंड यहां पर फाइव फोर फाइव जीरो दिख रहा है, ठीक है। और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में अगर हम लोग देखें तो यहां पर आप लोगों को फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज का interest on income tax refund दिखाई दे रहा।
ठीक है, आगे देखो, मैं ऐसे ही करूंगा, एक एक आइटम पढ़ूंगा, उसका मैं आपको पहले ट्रीटमेंट समझा दूंगा, उसके बाद आपको दिखा भी दूंगा कि कहां पर क्या किया हुआ है, राइट। चलिए आगे देखिए, dividend from units of UTI gross, तो ये डिविडेंड है, टैक्सेबल है, लेकिन पीजीबीपी हेड में टैक्सेबल नहीं है, इसलिए चार लाख चालीस हजार चार सौ में से आप इस दस हजार पांच सौ को माइनस करोगे और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में इसको टैक्सेबल दिखाओगे। ठीक है, तो हम लोगों ने यहां पर क्या किया, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में देखो दस हजार पांच सौ dividend from UTI taxable in the hands of unit holders, और पीजीबीपी में से ये दस हजार पांच सौ dividend from units of UTI ये माइनस किया। देख रहे हो आप, income from other, income from profession में से दस हजार पांच सौ माइनस किया हुआ है। आगे देखिए, winning from a game show on TV net of TDS of पंद्रह हजार रुपए, पैंतीस हजार रुपए। तो ये जो पैंतीस हजार पी एंड एल में क्रेडिट हुआ है, ये जो पैंतीस हजार पी एंड एल में क्रेडिट हुआ है, क्या ये बिजनेस इनकम है? नहीं, ये बिजनेस इनकम नहीं है, लेकिन पी एंड एल में पैंतीस हजार क्रेडिट किया है, तो चार लाख चालीस हजार में से आप पैंतीस हजार को माइनस करिए, चार लाख चालीस हजार में से आप पैंतीस हजार को माइनस करिए, पी एंड एल पैंतीस से क्रेडिट हुआ है ना, आप माइनस करिए, ये आपकी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में जाएगा, लेकिन ग्रॉस वैल्यू पर जाता है। याद है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में ग्रॉस वैल्यू जाएगी, किसी भी इनकम की तो ग्रॉस वैल्यू जाएगी ना। टीडीएस कटा है पंद्रह हजार रुपए, इसका क्रेडिट बाद में ले लेंगे, टीडीएस कटा है पंद्रह रुपए, पंद्रह हजार रुपए, इसका क्रेडिट लेंगे ना यहां पर। कहां गया, कहां गया, कहां गया, ये देखो ना, जो भी आपकी टैक्स लाइबिलिटी आएगी, जो भी आपकी टैक्स लाइबिलिटी आएगी, इसमें से टीडीएस जितना भी कटा हुआ होगा उसका क्रेडिट ले लेंगे ना हम। लेकिन यहां पर जब आप अपने आईएफओएस में इसको ऐड करोगे तो 35 प्लस 15 पूरा पचास हजार ऐड करोगे। ठीक है, आईएफओएस में जब आप इसको ऐड करोगे तो पूरा का पूरा पचास हजार ऐड करोगे। तो आईएफओएस में मैं आप लोगों को दिखा देता हूं, आईएफओएस में ये पूरा का पूरा पचास हजार ऐड हो जाएगा winnings from TV game show. ठीक है, तो इनकम साइड से हम लोगों को ये चीजें मिली। अच्छा, रेंट रिसीव हुआ है, रेंट रिसीव हुआ है, ये तो डॉक्टर है ना, ये डॉक्टर है, तो डॉक्टर को रेंट किस बात का मिल रहा है भाई? डॉक्टर को अगर रेंट मिल रहा है तो मतलब ये तो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी है, और अगर ये इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी है तो फिर आप इसको माइनस करोगे यहां सत्ताईस हजार को, आप इसको सत्ताईस हजार को यहां पर माइनस करोगे। कहां गया पीजीबीपी, पीजीबीपी ये रहा, पीजीबीपी में से सत्ताईस हजार रेंट रिसीव्ड आप माइनस करोगे। ठीक है, सत्ताईस हजार रेंट रिसीव्ड माइनस करोगे और ये जो सत्ताईस हजार है ये आपका रेंट में उसमें चला जाएगा, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में जाएगा ये। ठीक है, तो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी अगर हम लोग देखें तो ग्रॉस एनुअल वैल्यू सत्ताईस हजार यहां पर दिखाई दे रही है, ग्रॉस एनुअल वैल्यू यहां पर सत्ताईस हजार आप लोगों की दिखाई दे रही है। ठीक, अच्छा, अब पी एंड एल पूरा का पूरा पढ़ लिया, पी एंड एल में और कुछ नहीं हुआ। अब आ जाओ एडिशनल इंफॉर्मेशन पर आते हैं। तो देखो, ठीक, जो रेंट पे किया है that includes thirty thousand rupees paid by cheque towards rent for her residential house in Surat. हो, यहां पर पी एंड एल में ये जो नब्बे हजार रुपए का रेंट पेमेंट किया हुआ है, इसमें ये जो तीस हजार रुपए का रेंट है ये तो अपने खुद के लिए पे किया है, रेजिडेंशियल हाउस के लिए। क्या इसका डिडक्शन आपको पीजीबीपी में मिलेगा? नहीं। तो ये जो चार लाख चालीस हजार चार सौ है इसमें आप थर्टी थाउजेंड को एड बैक करोगे, और क्योंकि ये पर्सनल एक्सपेंडिचर है इसका आपको कहीं पर कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा। ठीक है, तो ये थर्टी थाउजेंड आपका पीजीबीपी में एड बैक हो जाएगा। Add rent for her residential accommodation, तीस हजार ये आपका रेंट एड बैक हो गया। ठीक, आगे देखो, क्लिनिक इक्विपमेंट्स जो है फर्स्ट अप्रैल 2021 को ओपनिंग डब्ल्यूडीवी पांच लाख रुपए की थी, इस पर डेप्रिसिएशन मिलेगा पंद्रह परसेंट के रेट से, और सेवेंथ दिसंबर को खरीदा अक्वायर्ड बाय चेक दो लाख रुपए। सेवेंथ दिसंबर यानी थर्ड अक्टूबर के बाद वो वन एटी टू डेज से लेस यूज हुआ, तो इस पर सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का डेप्रिसिएशन मिलेगा। ठीक है, तो यहां पर हम इनकम पीजीबीपी में, पीजीबीपी में, पीजीबीपी, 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 ये रहा इनकम फ्रॉम प्रोफेशन, और यहां पर आपको लेस अलाउेबल एक्सपेंडिचर में डेप्रिसिएशन और क्लिनिक इक्विपमेंट्स ये पचहत्तर हजार, पांच लाख का पंद्रह परसेंट और दो लाख का साढ़े सात परसेंट, पंद्रह हजार का भी रिडक्शन, डेप्रिसिएशन आपको मिल जाएगा। ठीक, आगे देखिए, एक एक आइटम पढ़ते जाना है, उसका दिमाग लगाते जाना है बस। ठीक, अब देखो, rent received relates to residential house property situated at Surat. ठीक है, ग्रॉस एनुअल वैल्यू सत्ताईस हजार रुपए, ठीक मान ली। The municipal taxes of two thousand rupees paid in December twenty-one has been included in administrative expenses. हो, P&L का डेबिट साइड इतना अच्छा दिख रहा था, हमें लग रहा था कि कुछ तो एड बैक करना ही नहीं है, लेकिन कितनी सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। ठीक है, तो ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस हैं दो लाख पचपन हजार के, इसके अंदर दो हजार रुपए म्यूनिसिपल टैक्सेस आपने पे किए हैं और वो तो हाउस प्रॉपर्टी के लिए पे किए हैं। डिडक्शन मिलेगा क्या? मिलेगा, लेकिन पीजीबीपी हेड में नहीं, हाउस प्रॉपर्टी में मिलेगा। ठीक है, तो पीजीबीपी में आप चार लाख चालीस हजार चार सौ के प्रॉफिट में इस दो हजार को एड बैक करोगे और, और हाउस प्रॉपर्टी के हेड में ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से दो हजार को माइनस करोगे। ठीक है, पीजीबीपी में इस दो हजार को एड बैक करोगे क्योंकि ये हाउस प्रॉपर्टी से रिलेटेड खर्चा है, बिजनेस से रिलेटेड खर्चा नहीं है। ठीक, तो पीजीबीपी में हम लोग क्या करेंगे, पीजीबीपी, पीजीबीपी, ये रहा पीजीबीपी, लेस वाले सारे आइटम्स चल रहे हैं, लेस लेस लेस। ये देखिए, municipal tax paid relating to residential house at Surat included in administrative expenses, ये दो हजार को एड बैक किया। और हाउस प्रॉपर्टी में अगर देखा तो हाउस प्रॉपर्टी में लेस म्यूनिसिपल टैक्सेस पेड दो हजार रुपए, ये माइनस। आपके पास नेट एनुअल वैल्यू आ गई, आपने स्टैंडर्ड डिडक्शन लगा दिया, अ, थर्टी परसेंट का और आपके पास इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी आकर कंप्लीट हो गई है।
ठीक है, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी अगर आपके पास कंप्लीट हो गई है, ऑल्दो अभी ऐसा बोलना नहीं चाहिए, हो सकता है आगे कहीं पर क्वेश्चन में कुछ ये भी निकल के आए इंटरेस्ट ऑन लोन वगैरह, तो आपको सेक्शन 24 बी का भी रिडक्शन मिल जाएगा, लेकिन है नहीं कुछ। ठीक, She received a salary of 7,000 rupees per month from Full Care Hospital, which has not been included in consultation and medical charges. बड़ा अच्छा किया, क्योंकि अगर सैलरी मिली है तो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप के, अ, उससे मिली है, और अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप के, अ, वजह से मिली है तो ये इनकम फ्रॉम सैलरीज में चार्ज होगा। ठीक है, तो 7,500 रुपीज पर मंथ मिला है, यानी 7,500 into 12, that will be your gross salary, और उसमें से 50,000 का स्टैंडर्ड डिडक्शन आप माइनस करोगे and that will be income from salaries. और क्योंकि ये कंसल्टेशन एंड मेडिकल चार्जेस जो पी एंड एल में इंक्लूडेड ही नहीं है, तो हमें पीजीबीपी की इनकम से कुछ भी माइनस करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, अगर ये कंसल्टेशन एंड मेडिकल चार्जेस के अंदर इंक्लूडेड होता तो हम कहते हैं कि भाई इसको पीजीबीपी से माइनस करो, सैलरी की इनकम दिखाओ इसको। ठीक, तो साढ़े सात हजार पर मंथ ये रहा आपका सैलरी, साढ़े सात हजार इंटू ट्वेल्व ये नब्बे हजार, लेस स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हजार, और ये चालीस हजार रुपये आपका इनकम फ्रॉम सैलरीज निकल कर आ जाता है। नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं। Doctor Niranjana availed a loan of 550 from a bank for higher education of her daughter. Education 80E, ठीक है, बेटी की हायर एजुकेशन के लिए अगर लोन लिया हुआ है तो फिर 80E उसका जो भी इंटरेस्ट, लोन का जो भी इंटरेस्ट पे किया जाएगा उसका रिडक्शन 80E में मिलेगा। She repaid principal of one thousand, one lakh rupees, principal repayment का अफसोस कोई डिडक्शन नहीं मिलता, and interest thereon 55,000 rupees during the previous year 21-22। तो इसका रिडक्शन इनको ग्रॉस Total Income में से मिलेगा, ग्रॉस Total Income में से, पीजीबीपी में से नहीं, ग्रॉस Total Income में से मिलेगा। तो ग्रॉस Total Income जब भी आएगी आपकी, दिखा देते हैं, ये ग्रॉस Total Income आपकी आएगी, डिडक्शन अंडर चैप्टर 6A, और यहां पर आप देखो सेक्शन 80E interest on loan taken for higher education पचपन हजार रुपए, पूरा पूरा पचपन हजार रुपए का आपको रिडक्शन यहां पर मिल जाएगा। ठीक, She paid 1 lakh rupees as tuition fee, not in the nature of development fee or donation, to the university for full-time education of her daughter. तो अपने दो बच्चों के लिए आप ट्यूशन फी पे कर सकते हो फुल टाइम एजुकेशन के लिए इंडिया में ही किसी भी स्कूल, यूनिवर्सिटी, कॉलेज को, और ये 80C में इसका रिडक्शन मिलेगा। 80C की जो अपर, अपर लिमिट है, मैक्सिमम लिमिट है, वो 1,50,000 है। क्योंकि ट्यूशन फी एक ही लाख रुपए की है तो इस एक लाख रुपए का रिडक्शन 80C के अंदर बहुत आराम से मिल जाएगा। तो 80C में आपको tuition fee paid to university एक लाख रुपए का रिडक्शन जाएगा। आगे, An amount of 28,000 rupees has also been paid by check on 27th March 22 for her medical insurance premium. अपने medical insurance premium के लिए अट्ठाईस हजार रुपए चेक से पे किए, इसका पच्चीस हजार तक का रिडक्शन मिलेगा। ठीक, सीनियर सिटीजन है क्या ये?
सीनियर सिटीजन थी ना, एजेड 60 इयर्स, पूरा का पूरा 28,000 का रिडक्शन मिल जाएगा, पूरा का पूरा 28,000 का रिडक्शन मिल जाएगा 80D में, क्योंकि सीनियर सिटीजन अगर आप हैं तो आपको 50,000 तक की लिमिट होती है, तो 80D में 28,000 का रिडक्शन आपको मिल जाएगा। सेक्शन 80D पूरा 28,000 का रिडक्शन आपको मिल जाएगा। कुछ और बचा है क्या? कुछ और नहीं बचा है, पूरा का पूरा क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। आप लोग देखो सारे के सारे चीजें, अ, यहाँ पर मैं मार्क कर चुका हूं। इनकम फ्रॉम सैलरीज पूरा हो चुका है, डन, ठीक है। Income from house property done, profits and gains from business और profession done, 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 ये तो इसी का टोटल आ रहा है तो ये भी हो ही गया। उसके बाद ये जो लेस होने वाला है डेप्रिसिएशन डन। उसके बाद यहाँ पर ये जो, अ, साइंटिफिक एक्सपेंडिचर है इसमें आपको कुछ करना नहीं है क्योंकि डिडक्शन अलाउड ही होता है, तो इनका जो टोटल है वो 90,000 रुपए आया। फिर ये भी आ गया, मतलब इसी का जो टोटल आ गया 75 प्लस 15, डेप्रिसिएशन का टोटल 90,000 आया, ठीक। फिर दिस माइनस दिस 90,000 ये आया 272,450, इसमें से आपने ऐड किया 30,000 और 2,000 तो ये 32,000 आया। फिर ये आपका पीजीबीपी इनकम आ गई। फिर इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में भी आपने सारे के सारे इनकम्स को लिख लिया और फिर ग्रॉस total income आ गई। ग्रॉस total income में से जितने भी रिडक्शन थे वो सारे के सारे आ गए आपके पास, ठीक है। तो इस तरह से ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन आपका हो जाता है। आइए सर आ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर थ्री, क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाते हैं। ये रहा आप लोगों के सामने। Miss Purvi, Miss Purvi aged 55 years is a chartered accountant in practice, very good. She maintains her accounts on cash basis. अच्छा, कैश बेसिस पर, मतलब जितना कैश मिला उतना रिकॉर्ड किया, उतना इनकम में रिकॉर्ड किया, और जितना कैश दिया उतना आपने एक्सपेंडिचर में रिकॉर्ड किया, कोई अक्रूअल वक्रूअल वाला सिस्टम नहीं है। <clears throat> Okay, Her income and expenditure account for the year ended 31st March 22 reads as follows. ठीक, आइए देखते हैं। सैलरी टू स्टाफ अलाउड है, स्टाइपेंड टू आर्टिकल असिस्टेंट्स अलाउड है, इंसेंटिव टू आर्टिकल असिस्टेंट्स बिल्कुल अलाउड है, ऑफिस रेंट अलाउड है, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी अलाउड है, meeting seminar and conference allowed है, purchase of car for official use disallowed है। Purchase of car, how can you charge the cost of car in your profit and loss account? Chartered accountant है, बताइए कैसी चार्टर्ड अकाउंटेंट है मिस पूर्वी? हाँ, चार्टर्ड अकाउंटेंट ने गाड़ी खरीदी और गाड़ी की कॉस्ट को पी एंड एल में डेबिट कर दिया, ऐसे थोड़ी होता है। Repair maintenance and petrol of car ये अलाउड है, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस ये भी अलाउड है, municipal tax paid in respect of house property ये डिसअलाउड है क्योंकि ये हाउस प्रॉपर्टी में ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से माइनस होगा हाउस प्रॉपर्टी इनकम में से, लेकिन यहां पर तो नहीं होगा, ठीक, पीजीबीपी में अलाउड नहीं होगा। फीस अर्न्ड, ऑडिट इनकम है, taxation सर्विस इनकम है, पीजीबीपी इनकम है, कंसल्टेंसी पीजीबीपी इनकम है, dividend on shares of X limited Indian company gross. अच्छा, तो ये जो 10,524 है ये आईएफओएस में टैक्सेबल होगा, तो यहां पर आप इसको लेस कर देंगे, जो भी है इसका प्रॉफिट आएगा <clears throat> 9,28,224 का जो प्रॉफिट आएगा इसमें से 10,524 को लेस कर दिया जाएगा और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्स लग जाएगा। <clears throat> फिर इनकम फ्रॉम यूटीआई।
तो ये जो यूटीआई से इनकम मिली है ये पीजीबीपी की इनकम तो है नहीं, तो पीजीबीपी में से माइनस कर दीजिए, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में ऐड कर दीजिए। Honorarium received from various institutions for valuation of answer papers. अच्छा, इंस्टीट्यूट्स का अलग-अलग इंस्टीट्यूशन से इसको, अ, पेपर चेक करने के लिए ऑनरेरियम मिला है, तो 15,800, लेकिन ये भी आपकी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज हो जाएगी, बिजनेस इनकम नहीं है क्योंकि ये चार्टर्ड अकाउंटेंट है, ठीक है। तो पेपर चेकिंग का काम इनको इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल हो जाएगा, तो पीजीबीपी की इनकम से माइनस कर दीजिए, अदर सोर्सेज में ऐड कर दीजिए। Rent received from residential flat let out, तो ये 85,600 रुपीज पीजीबीपी की इनकम नहीं है, इसको यहाँ से माइनस कर दीजिए और इसको इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक। अच्छा, आगे देखो जी, allowable rate of depreciation on motor car is 15%। अच्छा, तो यहाँ पर ये जो मोटर कार खरीदी थी 80,000 रुपीज की, इस पर 15% के रेट से डेप्रिसिएशन लगाया जाएगा, ठीक है। बट ये तो मेंशन नहीं है कि ये मोटर कार कौन सी डेट पर खरीदी थी, तो हम लोग मान लेंगे कि साल भर के लिए खरीदी थी, मतलब 180 दिन से ज्यादा पुट टू यूज हुआ है, तो पूरा का पूरा 15% का डेप्रिसिएशन लगा देंगे। Value of benefits received from clients during the course of profession is 10,500 rupees. तो ये 10,500 रुपए जो प्रोफेशन की वजह से क्लाइंट से बेनिफिट्स मिला है, ये आपका पीजीबीपी की इनकम के अगेंस्ट ही टैक्सेबल होगा। तो इसको ये जो आपकी total income है इसमें ये 10,500 ऐड कर दिया जाएगा क्योंकि ये पीजीबीपी की इनकम है। Incentives to article assistants represent amount paid to two article assistants for passing IPCC examination at first attempt. हाँ तो ठीक है, ये आप दे सकते हो। सेक्शन 37 में इसका रिडक्शन आपको मिल जाएगा। Repairs and maintenance of car include 2000 rupees for the period from 1st October 21 to 30th September 2022. ठीक है, तो 1st अक्टूबर 21 से लेकर 30th सितंबर 2022 का पेमेंट किया हुआ है, रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस करवाया हुआ है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना, पूरा मिल जाएगा। ये कैश बेसिस पर कर रही है ना, ये जो पूर्वी है ये कैश बेसिस पर अपने अकाउंट्स को मेंटेन कर रही है ना, तो अगर कैश बेसिस पर अकाउंट्स को मेंटेन कर रही है तो कैश में जो भी पेमेंट किया उसका रिडक्शन मिल जाएगा बिजनेस के पर्पस के लिए। Salary includes 30,000 rupees to a computer specialist in cash. एक कंप्यूटर स्पेशलिस्ट को 30,000 रुपीज कैश में सैलरी दी है for assisting Miss Purvi in one professional assignment. एक प्रोफेशनल असाइनमेंट में, अ, ये किसको, कोई कंप्यूटर स्पेशलिस्ट था, उसको 30,000 रुपए की कैश की सैलरी दी हुई है, तो ये तो डिसअलाउड हो जाएगा क्योंकि 10,000 से ज्यादा पेमेंट अगर आप देते हो किसी एक इंसान को तो ये डिसअलाउड हो जाता है। तो यहाँ पर ये जो सैलरी है, सैलरी टू स्टाफ, इसमें से 30,000 माइनस कर दिया जाएगा, तो बेसिकली जो भी आपका ये नेट प्रॉफिट है इसमें से 30,000 को एड बैक कर दिया जाएगा, ठीक है, 30,000 ये एड बैक हो जाएगा, राइट, क्योंकि डिसअलाउड होगा। Travelling expenses include expenditure incurred on foreign tour of 32,000 rupees which was within RBI norms. तो हम लोग ये मान लेंगे कि ये प्रोफेशनल पर्पस के लिए ही, अ, ट्रैवल किया था, तो 32,000 रुपए का ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस जो है वो इंक्लूडेड है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है क्योंकि प्रोफेशनल पर्पस के लिए अगर आप ट्रैवल करते हो तो अलाउड होता है, तो ये 32,000 भी अलाउड था, अलाउड है, अलाउड रहेगा, कोई इशू नहीं है। Medical insurance premium on health of dependent brother and major son dependent on her amounts to 5,000 and 10,000 respectively paid in cash. अच्छा, अब देखो, डिपेंडेंट ब्रदर है, ठीक है, लेकिन अगर आप 80D को याद करो जो मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम के बारे में बात करता था, तो मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम किस किस का अलाउड होगा? सेल्फ, स्पाउस, डिपेंडेंट चिल्ड्रन या पेरेंट्स। ब्रदर सिस्टर तो था ही नहीं उसमें, कहीं सिबलिंग्स तो था ही नहीं, ठीक है। 80D में क्या क्या था? सेल्फ, स्पाउस, डिपेंडेंट चिल्ड्रन, ठीक है, सेल्फ <coughs> स्पाउस डिपेंडेंट चिल्ड्रन, बाकी ये इसमें पच्चीस हजार का, अगर कोई भी सीनियर सिटीजन तो साठ हजार, पचास हजार का, और अगर अपने पेरेंट्स के लिए दिया तो एक्स्ट्रा पच्चीस हजार का मिल जाएगा, पेरेंट्स में कोई सीनियर सिटीजन है तो पचास हजार का मिल जाएगा, ठीक है। ब्रदर तो कहीं आता नहीं है, तो ये पांच हजार का डिडक्शन तो नहीं मिल पाएगा, ठीक। मेजर सन डिपेंडेंट है, डिपेंडेंट चिल्ड्रन के लिए अगर आप मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम पे करते हो तो मिल जाता है डिडक्शन, ठीक है, लेकिन दस हजार है और कैश में पे किया है, कैश में पे किया है तो फिर डिडक्शन नहीं मिल पाएगा। तो 80D में इनको कोई भी डिडक्शन नहीं मिल पाएगा, ठीक। She invested an amount of ten thousand rupees in national saving certificate, 80C में बेनिफिट मिल जाएगा, डिडक्शन मिल जाएगा। She has paid seventy thousand rupees towards advance tax during previous year 21-22, ठीक है, तो जो भी आपकी टैक्स लाइबिलिटी आएगी उसमें से सेवेंटी थाउजेंड रुपीज को माइनस कर देंगे। Compute the total income and tax payable of Miss Purvi for assessment year 22-23, ठीक। आओ एक एक करके शुरू करते हैं, एक एक करके शुरू करेंगे, ठीक है। मैं आपको बताता हूं, हम लोगों ने एक बार पूरा क्वेश्चन पढ़ लिया, ठीक है, हमें मोटा मोटा आइडिया हो गया कि क्वेश्चन में क्या क्या है, ठीक है। जैसे हमें पता चल गया कि क्वेश्चन में कोई सैलरी वगैरह नहीं है क्वेश्चन में, लेकिन हाउस प्रॉपर्टी तो है, ठीक है, क्वेश्चन में हाउस प्रॉपर्टी तो है। देखो पिछले वाले क्वेश्चन में जब मैंने आप लोगों को दिखाया था ना, तो मैंने आपको एक एक आइटम करके मैंने सीधा आंसर में दिखा दिया था कि देखो ये इसका ट्रीटमेंट यहाँ पर है, इसका ट्रीटमेंट यहाँ पर है, इसका ट्रीटमेंट यहाँ पर है। लेकिन एग्जाम हॉल में आप ऐसे तो कर नहीं पाओगे। एग्जाम हॉल में, अ, करने के लिए आपको, अ, एग्जाम हॉल में प्रेजेंटेशन के लिए आपको क्या करना होगा, आपको पहले एक बार पूरा क्वेश्चन पढ़ना होगा। पूरा क्वेश्चन पढ़ के इस तरह से आपको अपने मन में ट्रीटमेंट सोचने होंगे। कुछ ट्रीटमेंट्स आपके दिमाग में आ जाएंगे, कुछ ट्रीटमेंट्स आपके दिमाग में उस समय नहीं आएंगे, इट्स एब्सोल्युटली फाइन, राइट। तो फिर उसके बाद आप अपना एक एक हेड करके शुरू करोगे। तो यहां पर आपको पता चला कि यहां पर कुछ भी सैलरी नहीं है, ये जो ऑनरेरियम वगैरह भी मिला है ये इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में जाएगा। तो सैलरी इनकम तो है नहीं, लेकिन हाउस प्रॉपर्टी इनकम तो है। हाउस प्रॉपर्टी इनकम कितनी है? Eighty five thousand six hundred rupees gross annual value. इसमें से ये जो, अ, म्यूनिसिपल टैक्सेस है तीन हजार, इसको माइनस कर दीजिए, नेट एनुअल वैल्यू आ जाएगी। नेट एनुअल वैल्यू में से स्टैंडर्ड डिडक्शन थर्टी परसेंट का माइनस कर दीजिए, आपकी वो जो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी निकल कर आ जाएगी, ठीक है। अब इन्होंने यहां पर इसको कैसे दिखाया, एक बार सॉल्यूशन में देख लेते हैं। ओके, तो इन्होंने ऐसे दिखाया computation of total income and tax payable of Miss Purvi. तो इन्होंने क्या किया, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी का एक अलग नोट बना दिया है। आप लोग भी चाहो तो वैसे कर सकते हो, आप लोग चाहो तो इसी में बना सकते हो कि इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, यहीं पर आपने ग्रॉस एनुअल वैल्यू दिखा दी, यहीं पर आपने लेस म्यूनिसिपल टैक्सेस पेड दिखा दिए, यहीं पर आपकी नेट एनुअल वैल्यू आ गई, उसी में से आपने लेस कर दिया। जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में हुआ था ना, पिछले वाले क्वेश्चन में एक ही वर्किंग बनाई थी, उसी के अंदर सब कुछ पूरा डिटेल में दिखा दिया गया था, ठीक। इसमें इन्होंने क्या किया है कि हर हेड की अलग एक वर्किंग नोट बना दिया है, ठीक। तो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी का इन्होंने वर्किंग नोट वन बनाया है।
ये रहा वर्किंग नोट वन। तो ग्रॉस एनुअल वैल्यू आ गई 85,600, municipal taxes paid 3,000, net annual value ये आ गई, डिडक्शन ये, तो ये आपकी इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी निकल कर आ गई। ठीक है, अब हम पीजीबीपी के बारे में बात करेंगे। तो अभी हम लोग सिर्फ पीजीबीपी पर फोकस करेंगे और किसी चीज पर फोकस नहीं करेंगे। ठीक, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, काफी नीचे चला गया। अरे पूर्वी जी कहाँ गया आपका सवाल? फाइव, ये ठीक है। तो अभी हम लोग सिर्फ और सिर्फ पीजीबीपी पर फोकस करते हैं। पीजीबीपी के लिए इन्होंने नोट नंबर टू बनाया हुआ है, तो आ जाओ नोट नंबर टू में आप लोगों को दिखाता हूं। ठीक, और हम लोगों ने पीजीबीपी से रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चंस तो किए भी थे ऐसे ना, जो फुल्ली कॉम्प्रिहेंसिव टाइप के क्वेश्चन है, बस वही करना है। तो you start with the net profit as per the profit and loss account. तो what is the net profit as per profit and loss account? 928,224, 928,224 से आपने वो किया। अब आप पहले डेबिट साइड में देखो कि क्या कुछ ऐड होने वाली चीजें हैं। डेबिट साइड में देखो क्या कुछ ऐड होने वाली चीजें हैं। सैलरी टू स्टाफ अलाउड है, स्टाइपेंड टू आर्टिकल, अच्छा सैलरी टू स्टाफ अलाउड तो है, लेकिन अभी तो आपको याद आ गया ना कि आपने यहां पर सैलरी तीस हजार रुपए कंप्यूटर स्पेशलिस्ट को दिया था। अगर आपका मन ना भी करे तो इट्स फाइन, आप सीधा ऐसे कर लो, सैलरी टू स्टाफ अलाउड है, stipend to article assistants allowed है, इंसेंटिव अलाउड है, ऑफिस रेंट अलाउड है, प्रिंटिंग स्टेशनरी अलाउड है, मीटिंग सेमिनार अलाउड है, परचेज ऑफ कार ये डिसअलाउड है, एड बैक करो इसको, एड बैक करो, एट्टी थाउजेंड रुपीज आप एड बैक करो। ठीक है, purchase of car add back करो। उसके बाद चार हजार अलाउड है, फाइव ट्वेंटी फाइव अलाउड है, तीन हजार रुपए म्यूनिसिपल टैक्सेस एड बैक करो, तुरंत एड बैक करो, तीन हजार रुपए आपने एड बैक कर दिए। ठीक, पी एंड एल का डेबिट साइड कंप्लीट हो गया, पी एंड एल के क्रेडिट साइड पे आओ, ये सब वेरी गुड यहीं पर आएगा। डिविडेंड दस हजार पांच सौ चौबीस माइनस करो, तो दस हजार पांच सौ चौबीस ये हुआ minus, less income credited but not taxable, तो दस हजार पांच सौ चौबीस माइनस करो। फिर इनकम फ्रॉम यूटीआई सात हजार छह सौ माइनस करो, सात हजार छह सौ माइनस करो। उसके बाद ये ऑनरेरियम पंद्रह हजार आठ सौ माइनस करो, पंद्रह हजार आठ सौ माइनस करो। ठीक है, उसके बाद ये रेंट रिसीव्ड एटी फाइव सिक्स हंड्रेड माइनस करो, एटी फाइव सिक्स हंड्रेड माइनस करो। तो पीएनएल में से पीएनएल का क्रेडिट साइड भी आपका कंप्लीट हो गया, पीएनएल का डेबिट हो गया, पीएनएल का क्रेडिट हो गया। ठीक, अब आप एडिशनल इंफॉर्मेशन में आओ। Allowable rate of depreciation on motor car is 15%, तो 15% का डेप्रिसिएशन माइनस करो, डेप्रिसिएशन ऑन मोटर कार 15% आपने माइनस कर दिया इसको। ठीक है, यहां पर इन्होंने जो नोट लिखा है वो ये लिखा है कि आप अज्यूम कर सकते हो कि कार जो है वो 180 डेज से कम के लिए यूज हुई है, तो उसमें आधे परसेंट से डेप्रिसिएशन लगेगा वगैरह वगैरह, आधे रेट से डेप्रिसिएशन लगेगा। Value of benefits received from clients during the course of profession is 10,500, add करो, इनकम है ना, ऐड करो, तो इनकम है ऐड करो, तो दस हजार पांच सौ, दस हजार पांच सौ कहां पर ऐड हुई है भाई, कहां पर ऐड किए, यहां पर क्यों नहीं ऐड किए इन्होंने, एडेड है क्या ऑलरेडी?
Is it already added? Value of benefit received from clients during the course of profession is 10,500 rupees. कहाँ है? Audit, taxation services, consultancy, dividend, dividend, dividend. ये दस हजार रुपये को ऐड क्यों नहीं किया इन्होंने? बिजनेस एंड प्रोफेशन में ये तो ऐड होना चाहिए था। लेट्स सी क्या किया है, क्यों नहीं ऐड किया है? किया तो है, ये रहा value of benefit received from clients, ये रहा दस हजार पांच सौ ऐड किया है, ठीक है। तो आप लोग अगर चाहो तो ये सब मतलब ऐड करके सारी चीजों को ऐड कर सकते हो, लेस करके सारी चीजों को लेस कर सकते हो, ये सब अलग-अलग बाइफर्केशन दिखाने की जरूरत नहीं भी है, ठीक है। तो सिंपली जैसे आपने ऐड कर दिया ना, ऐड, राइट, तो जैसे इन लोगों ने स्पेसिफिकली बनाया हुआ है कि expenses debited but not allowable, तो यहां पर ये सिर्फ उन्हीं आइटम्स को ऐड करेंगे जो कि डेबिट हो चुके हैं लेकिन अलाउड नहीं है। यहां पर ये लोग कुछ और को नहीं करेंगे, यहां पर ये कुछ एक्स्ट्रा जो बिजनेस इनकम है उसको भी ऐड कर दिया, ठीक। अरे यार बंद हो गया, चलो कोई बात नहीं, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ, ठीक। उसके बाद ये हो गया, okay. Incentives to article assistance, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस दो हज़ार पूरा अलाउड हो जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। Salary includes thirty thousand to computer specialist in cash, ये पीएनएल में डेबिट हो चुका है, इसको आप एड बैक करो तो ये थर्टी थाउजेंड कैश में जो सैलरी पे की है इसको एड बैक कर दिया गया है। ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रोफेशनल मान के इसको छोड़ देंगे। मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम, अच्छा तो पीजीबीपी का काम खत्म हो गया, पीजीबीपी का काम बिल्कुल खत्म हो गया। तो ये पीजीबीपी की आपकी इनकम निकल कर आ गई, पीजीबीपी की इनकम आ गई आपकी नौ लाख बीस हजार दो सौ, ठीक है। तो पीजीबीपी की जो इनकम है वो आ गई नौ लाख बीस हजार दो सौ रुपए। उसके बाद अब आपका कोई कैपिटल गेन नहीं है, ठीक है, सीधा income from other sources. Income from other sources में आपके पास बहुत सारी चीजें, ये, ये, ये और ये चार चीजें हैं आपके पास इनकम फ्रॉम, सॉरी ये थोड़ी है, तीन चीजें हैं आपके पास इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में। ये डिविडेंड शेयर से, यूटीआई से और ये पंद्रह हजार आठ सौ का ऑनरेरियम। तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में उसके लिए वर्किंग नोट थ्री है, वर्किंग नोट थ्री में आ जाते हैं और वर्किंग नोट थ्री में आपके पास इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज आता है। तो ये तीन चीजें आपकी एज इट इज ऐड हो जाएंगी, thirty three thousand nine hundred and twenty four आ गया। ये आपकी ग्रॉस total income निकल कर आ गई है, ठीक है, ये आपकी ग्रॉस total income निकल कर आ गई है। अब देखो deductions under chapter six A, deductions under chapter six A, deductions under chapter six A में अगर देखें तो पांच हजार का health insurance premium, medical insurance नहीं मिलेगा डिपेंडेंट ब्रदर के लिए, क्योंकि ब्रदर जो है उसमें आता ही नहीं है, and anyway paid in cash है। और ये जो दस हजार है मेजर सन है, डिपेंडेंट है, लेकिन फिर भी इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा क्योंकि पेड इन कैश है, ठीक है। कैश में सिर्फ प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप का अगर आप, अ, पेमेंट करते हो तो पांच हजार तक वो अलाउड होता है, कैश में बाकी नहीं। प्रीमियम अगर पे कर रहे हो तो अकाउंट पे चेक वगैरह से करो। लेकिन हाँ, ये जो दस हजार का नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, इसका रिडक्शन आपको एटीसी में जरूर मिल जाएगा। तो इसका वर्किंग नोट फोर है, देख लेते हैं वर्किंग नोट फोर क्या लिखा हुआ है।
ये देखो डिडक्शन अंडर सेक्शन 80C ये मिल गया दस हजार, और 80D में आपको कोई डिडक्शन नहीं मिला, ये दोनों आप लोग पढ़ लीजिएगा आप, ठीक। उसके बाद she has paid seventy thousand rupees towards advance tax, ठीक है जी। अभी सार, सब कुछ हो गया, डिडक्शंस वगैरह सब हो गया, तो अभी देखो क्या हुआ, मजा आएगा। अब डिडक्शंस हो गया, ये आपकी Total Income निकल कर आई, Total Income आई दस लाख एक हजार नौ सौ चवालीस, दस लाख एक हजार नौ सौ चवालीस, ठीक है। अब जब ये आया तो आपने टैक्स ऑन Total Income निकाला और टोटल टैक्स लायबिलिटी आपकी ये आई, ठीक है, टैक्स लायबिलिटी आई। अब देखो, अब इस पर आप क्या करोगे, इस पर आप पहले तो एडवांस टैक्स को माइनस करोगे, एडवांस टैक्स को माइनस करोगे, ठीक है। उसके बाद ये टीडीएस, ओ सर ये टीडीएस के बारे में तो कोई इंफॉर्मेशन दी ही नहीं क्वेश्चन में, टीडीएस के बारे में तो क्वेश्चन में कोई इंफॉर्मेशन दी ही नहीं है। क्या फर्क पड़ता है? आपको पता है ना कि जब आपको टीडीएस मिलता है तो जब आपको डिविडेंड मिलता है या आपको यूटीआई से इनकम मिलती है तो टीडीएस कटने के बाद मिलती है। आप ग्रॉस इनकम पूरी ऐड करते हो, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में ग्रॉस इनकम ही ऐड होगी, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में तो पूरी ग्रॉस वैल्यू ही ऐड होगी, लेकिन जो भी बंदा है जहां से भी आपको मिला है, अगर आपको शेयर्स से इनकम मिली है या आपको यूटीआई से इनकम मिली है तो फिर उस पर टीडीएस तो कटा ही हुआ होगा ना, उस टीडीएस का भी आप लोग यहां पर क्रेडिट लीजिए, ठीक है। तो जो आपकी डिविडेंड इनकम है, कितनी है डिविडेंड इनकम? 10,524, तो इस पे 1052 का डिविडेंड कटा होगा, 1052 का टीडीएस कटा होगा, 10% के रेट से टीडीएस कटता है 1052। यूटीआई से 7600, तो इस पर भी 10% का ये कटता है, तो ये टीडीएस का आपने क्रेडिट लिया 1812, और फिर जाकर आपकी जो टैक्स पेबल वाली लायबिलिटी निकल कर आई, इसको आपने राउंड ऑफ किया, ठीक। I hope ये बात आपको समझ में आ रही है। अब सेम चीज अब हम लोग 115 बीएसी के अकॉर्डिंग भी देख लेंगे, ठीक है। 115 बीएसी में क्या हो जाएगा, आपको बाकी ये जो तीनों हेड्स हैं, इन तीनों हेड्स की इनकम्स तो एज इट इज रहेंगी, बस ये चैप्टर सिक्स ए का कोई भी रिडक्शन आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। 115 बीएसी में यही तो होता है कि देखो कई सारी चीजें होती हैं जो आपको डिडक्शंस वगैरह नहीं मिलते, सैलरी में अगर स्टैंडर्ड डिडक्शन होता है तो नहीं मिलता, लेकिन यहां पर तो है, यहां पर सैलरी है ही नहीं, तो यहां पर ये तीनों हेड्स की इनकम एज इट इज रहेंगी, लेकिन चैप्टर सिक्स ए के रिडक्शंस नहीं मिलेंगे, तो आपकी इनकम हो जाएगी दस लाख ग्यारह हजार नौ सौ चवालीस, ठीक है। फिर आप 115 बीएसी की इनकम क्या आ गई, दस लाख ग्यारह हजार नौ सौ चवालीस। अब इसके बेसिस पर आप टैक्स लाइबिलिटी निकालिए, इसके वाले रेट्स को यूज करके, इसके वाले रेट्स को यूज करके टैक्स लाइबिलिटी आपकी ये निकल कर आती है। इसमें आप सत्तर हजार का एडवांस टैक्स और ये टीडीएस वाला क्रेडिट ले लीजिए, तो 8672 यानी 8670 आपकी टैक्स पेबल लाइबिलिटी आ जाती है। तो आप इस तरह से एक सौ पंद्रह बीएसी वाले को भी कर लोगे, ठीक है। बाकी सारे क्वेश्चंस आप अपने आप से कर सकते हो। मैंने आपको तीन क्वेश्चंस दिखा दिए, रेजिडेंशियल स्टेटस वाला भी हो गया, नॉर्मल वाला भी हो गया, काफी सारी चीजें हो गई, और ये जो you know this 115 BAC वाली भी एप्लीकेशन हम लोगों की यहाँ पर हो गई है। ठीक, तो इनकम फ्रॉम सैलरी वाला भी हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी वाला भी देख लिया, पीडीबीपी वाला भी देख लिया, और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज वाला भी देख लिया, कैपिटल गेन्स वाला भी होगा कुछ आगे वाले क्वेश्चंस में, तो उसको आप लोग देख के अपने आप से कर सकते हो। क्योंकि आप लोग कह रहे थे कि सर ये कंप्यूटेशन ऑफ इनकम के क्वेश्चंस में थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो एक बार मैंने आपको बता दिया कि कैसे you have to start approaching the questions of computation of total incomes. बाकी अब आप लोग बचे हुए क्वेश्चंस आप लोग अपने आप से कर सकते हैं। ठीक है, सो दिस कंप्लीट्स आवर डीटी का Marathon. मैं आप लोगों को फटाफट से बता देता हूं आपको Unacademy प्लस का Subscription कैसे लेना है। तो Unacademy का Subscription लेने के लिए आप unacademy डॉट कॉम इस वेबसाइट पर आएंगे, फिर आप यहां पर स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करेंगे, जैसे ही आप स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करेंगे, बहुत ध्यान से ये बात सुनते रहना प्लीज, जाना मत, 25% डिस्काउंट चल रहा है अभी आजकल, 25%, लेकिन वो 25% का डिस्काउंट NISH10 से नहीं मिलेगा, उसका एक सेपरेट कोड है, वो कैसे होगा वो मैं अभी आप लोगों को बताने जा रहा हूं। ठीक है, 25% का डिस्काउंट, तो प्लीज होल्ड ऑन। तो देखो यहां पर आप आए, आपने अपना ca पर क्लिक किया, फिर आप ca intermediate पर आए, अपने बाकी दोस्तों को बता सकते हो कि 25% का डिस्काउंट चल रहा है और ये सिर्फ 24 तारीख तक ही है, दिवाली ऑफर है ये। ठीक, आप गेट Subscription पर जाओगे, गेट Subscription पर जाने के बाद आपको यहां पर आइकॉनिक प्लस और लाइट 3 दिख रहे होंगे, अपने हिसाब से बेनिफिट्स आप लोग देख लेना कि कौन सा लेना है। अब देखो कोड में आपको NISH10 नहीं एंटर करना है, कौन सा कोड आपको एंटर करना है वो मैं आपको बता रहा हूं, इसका प्लीज ध्यान रख लीजिएगा। इसी कोड पर आपको 25% का डिस्काउंट मिलेगा, D L H U M W M W four one, this is the code. एक बार फिर से इस कोड को ध्यान से देख लीजिए, D L H U M W four one, D L sorry D L U H, D L U H, very sorry, very sorry, D L U H, D L U H, D L U H M W four one, M W four one. एक बार फिर से देख लो इस कोड को, D L, D L U H M W four one, this is the code, D L U H M W four one. इस कोड को जब आप अप्लाई करोगे तो आप देखो 25% डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो फटाफट से आप लोग इसका, इस डिस्काउंट को अवेल कर सकते हो। ये सिर्फ 24 अक्टूबर तक वैलिड है, टुडे इज 22, तो आपके पास बस आज कल परसों 3 दिन का है। और इसमें एक कैच है कि ये सिर्फ शुरू के 100 स्टूडेंट्स को ही मिल पाएगा। ठीक है, सिर्फ शुरू के 100, मतलब पहले जिन 100 स्टूडेंट्स ने अप्लाई करके डिस्काउंट ले लिया उन्हीं लोगों को मिल पाएगा, उसके बाद नहीं मिल पाएगा। तो this is valid only for 100 students. Similarly एक कोड ca फाउंडेशन का भी है, लेकिन वो जाने तो फाउंडेशन का कोड भी चलो मैं बता देता हूं आप लोगों को। फाउंडेशन का कोड, जिससे अगर आपका कोई जूनियर वगैरह हो तो आप लोग फाउंडेशन का भी उसको कह सकते हो लेने के लिए। तो यहां पर आप ca पर आओ, I just show you.
आजा मेरे भाई, आजा मेरे भाई, आजा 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 मेरे भाई, क्या करा मेरे भाई, क्या करा मेरे भाई, अरे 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 मेरे भाई, ca intermediate पर अगर मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर मैं ca पर आ जाऊंगा। ca पर आने के बाद मैं ca फाउंडेशन पर आऊँगा। ca फाउंडेशन पर आने के बाद, ca फाउंडेशन पर गेट Subscription करने के बाद यहाँ पर मैं आप लोगों को ca फाउंडेशन का भी कोड बता देता हूँ। तो सेलेक्ट प्लस पर जैसे आए तो यहाँ पर कोड जो एंटर करना होगा वो कौन सा कोड होगा, that will be D L H D L H D H D H seven X G seven X G, this is the code D L H D H seven X G. तो इसको अगर आपने अप्लाई किया फाउंडेशन में तो आपको 25% का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो ये फाउंडेशन भी फर्स्ट 100 स्टूडेंट्स के लिए, इंटरमीडिएट भी फर्स्ट 100 स्टूडेंट्स के लिए, तो आप लोग प्लीज इसको फटाफट से अवेल कर लीजिए। ट्वेंटी फोर्थ तक ही ये वाले कोड्स एप्लीकेबल हैं। तो दीज आर स्पेशल कोड्स जो कि ट्वेंटी फोर्थ, ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर तक के लिए अवेलेबल है, uh, ये वाला, और इंटरमीडिएट का भी मैं आप लोगों को दिखा चुका हूँ, वीडियो को रिवाइंड करके आप लोग देख लीजिए। I hope you enjoyed DT के मैराथन्स, आप लोगों के लिए डेफिनेटली हेल्पफुल रहे होंगे। प्लीज ये बाकी जो 8-9 क्वेश्चंस हैं इनको जरूर से कर लेना। And I will see you guys later. Take care, अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।